सर मुझे photoelectric effect समझ नहीं आता है। सर वर्क फंक्शन क्या होता है? कोई टीचर कुछ बोलता है, कोई टीचर कुछ बोलता है। मेरे को वर्क फंक्शन भी सर उतने अच्छे से अभी तक समझ नहीं आया और समझ आया तो कंफ्यूजन रह गया। सर आइंस्टीन की फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या है? बच्चों आपके हर एक सवाल का 100% जवाब दिया जाएगा मेरे द्वारा। बच्चों मेरा नाम है आदित्य जैन और आप देख रहे हैं Adda247 स्कूल के ऊपर। मेरे को आज वैसे तो मैं जेई और नीट के ऊपर फिजिक्स पढ़ाता हूं बच्चों, लेकिन आज के लिए ये कॉन्सेप्चुअल क्लास आपके लिए रखी गई है सो that आपके टर्म टू में मार्क्स कंफर्म हो जाए। photoelectric effect जो कि आप एक थ्योरेटिकल टॉपिक समझते आए हैं, वो बच्चों एक्चुअल में फीलिंग का टॉपिक है और उसका 100% फील आपको कैसे मिलेगा आज खुद आप जान जाएंगे। तो शुरू से लेके आखिरी तक अगर आप ये one shot video of photoelectric effect पूरा देखते हैं ना यार, मार्क्स कंफर्म है टर्म टू के, ये मेरा वादा है आपसे। तो चलिए बिना कोई देरी किए photoelectric effect समझते हैं क्या होता है। लेकिन photoelectric effect समझने के लिए कुछ सेट्स ऑफ रिक्वायरमेंट है, कुछ बेसिक्स है, और सही बताऊं तो सिर्फ बेसिक्स है। अगर आपको फ्रीक्वेंसी और एनर्जी का फंक्शन समझ आ गया कि भाई एक्चुअल में फ्रीक्वेंसी और एनर्जी करते क्या है, इंटेंसिटी करती क्या है, अगर आपको इतना समझ आ गया ना तो photoelectric effect मेरे को बस बताने की जरूरत है कि ऐसा ऐसा होता है, ऐसा ऐसा होता है, ऐसा ऐसा होता है, आप खुद बोलेंगे अच्छा सर ओके, हाँ हाँ सर समझ आ गया, समझ आ गया, समझ आ गया। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं इस फीलिंग के चैप्टर को जिसका नाम है बच्चों dual nature of radiation and matter, और उसमें अपन आज पढ़ने जा रहे हैं बच्चों photoelectric effect. उसके पहले थोड़ी लाइट की बातें करते हैं। भाई लाइट क्या होता है? भाई लाइट की ना अपने आप में एक हिस्ट्री है, एक कहानी है। सुनील वर्मा हेलो नमस्ते बच्चों। लाइट की ना अपने आप में एक हिस्ट्री है, एक कहानी है जो मेरे को आज आपको सुनानी है, है ना। सो, पता लाइट के पीछे जो झगड़ा, भगवान की बनाई हुई चीजें ऐसे ही नहीं, नहीं समझ पाता बच्चों हर कोई। उसके पीछे की जो कहानी है हर साइंटिस्ट ने अलग-अलग सुनाई है बच्चों। हर साइंटिस्ट ने अलग-अलग लाइट को बताया है। चीजें चालू होती हैं यहां से, स्कॉरेट से, फिर एरिस्टोटल आते हैं, फिर ये आते हैं, फिर ये आते हैं, फिर ये आते हैं, लेकिन आपके मॉडर्न फिजिक्स में कहां से जिक्र है? वो यहां से जिक्र है यार, न्यूटन से, राइट। सर फिजिक्स में थ्योरी रिलेटिविटी और क्वांटम मैकेनिक्स कब पढ़ाई जाती है? बेटा स्कूल में नहीं है आपके रिलेटिविटी वगैरह, थोड़ा बहुत इसमें डुअल नेचर में आता है।
क्वांटम मैकेनिक्स आप हायर फिजिक्स में पढ़ते हो, यहाँ पे नहीं पढ़ोगे बिल्कुल भी। आ, क्वांटम मैकेनिक्स स्वयं भगवान है। चलिए आगे की बातें करेंगे। भाई न्यूटन ने अपनी कॉर्पस्कुलर थ्योरी दी, उसके बाद मैक्सवेल आए, इन्होंने भी अपना वेव थ्योरी दिया, फिर उसके बाद ह्यूजेंस आए, इन्होंने आप आप जो वेवलेट्स वगैरह पढ़ते हैं वो बताया, फिर यंग्स हुआ, इन्होंने बताया डबल स्लिट, फिर आइंस्टीन आए, और बच्चों इसी बीच सबसे जबरदस्त साइंटिस्ट आए जिनका नाम रहा डी ब्रॉगली। उन्होंने बताया, ये बोल रहे थे कि भाई आपका पार्टिकल है, ये बोल रहे हैं पार्टिकल है, ये बोल रहे हैं वेव है, ये बोल रहे हैं वेव है, ये बोल रहे हैं वेव है। लोगों को समझ ही नहीं आ रहा था लाइट क्या है। लाइट पार्टिकल जैसा भी शो कर रही थी, लाइट आपका वेव जैसा भी शो कर रही थी। अब भाई लड़ाई चल रही है घमासान वाली, और डी ब्रॉगली ने आके सबकी धज्जियां उड़ा दी कि भाई बोले लाइट कछु नहीं है, लाइट वेव भी है, लाइट पार्टिकल भी है, लाइट एक एनर्जी है। ये डी ब्रॉगली ने बोल दिया, बोले दोनों। और उन्होंने बोला लाइट तो छोड़ो, आप भी एक वेव हो। मैं यानी मैं अगर चल रहा हूं ना, अगर मैं चल रहा हूं तो मैं भी वेव हूं सर। वेव मतलब कैसे, यानी मेरी भी वेवलेंथ है। डी ब्रॉगली ने निकाल दिया था, डी ब्रॉगली ने थ्योरेटिकली बता दिया था, लेकिन उसको पता साइंटिफिकली किसने प्रूफ किया था, प्रैक्टिकली किसने प्रूफ किया था, डेविएशन एंड जर्मर ने। उन्होंने बताया था हाँ भाई जो डी ब्रॉगली ने बोला है वो सत्य बोला है। डी ब्रॉगली ने तो सिर्फ लिख दिया था इमेजिनेशन के बेसिस पे, लेकिन उसको प्रूफ करने वाले थे डेविएशन एंड जर्मर। तो भाई कहानी बहुत लंबी है लाइट की, लेकिन मेरे को आज आपको सिर्फ बतानी है पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट। मजा आएगा शुरू से लेके आखिरी तक। तो भाई साहब पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो क्या होता है देखिएगा। Light is a form of energy, particle theory. Light is a form of energy made up of tiny particle called photon. Light भाई फोटोन से बनी हुई है। अब एक्चुअल में फोटोन क्या है, अगर आपने एटम पढ़ा होगा, और अगर एटम पढ़ा होगा तो उसमें जब एक एनर्जी शेल से नीचे वाले एनर्जी शेल पर आपका इलेक्ट्रॉन आता है तो कुछ ना कुछ एनर्जी त्यागता है, एच इंटू एफ की त्यागता है। बच्चों वो जो एच इंटू एफ की एनर्जी है ना, वही लाइट है। उसको एक पैकेट बोला जाता है एनर्जी का, उसी का नाम फोटोन है। और फोटोन के बारे में जितनी चीजें बोलो कम है। क्यों पता आपको? क्योंकि क्योंकि आइंस्टीन जिन्होंने 50 साल फोटोन के ऊपर मेहनत करी है, 50 साल फोटोन को स्टडी किया है, 50 साल के बाद जब उन्होंने अपने बेस्ट फ्रेंड को लेटर लिखा, तब तो एसएमएस, व्हाट्सएप, इंस्टा डीएम वगैरह चलते नहीं थे, तो लेटर लिखा करते थे आइंस्टीन साल में एक बार अपने बेस्ट फ्रेंड को। और उन्होंने उस लेटर में बोला है, मेरे को नहीं समझ आता लोग बाग कैसे बोल रहे हैं कि उनको सब पता लग गया है फोटोन के बारे में, लेकिन 50 साल स्टडी करने के बाद भी मेरे को, मैं अपने आप को फोटोन के आसपास भी नहीं मान रहा हूं, इतना बड़ा है कुछ फोटोन की स्टडी, इतनी बड़ी है। तो भाई आइंस्टीन ने ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है, आप गूगल करके उनके लेटर पढ़ सकते हैं। मजा आएगा भाई, मजा आएगा आज के चैप्टर में, बहुत भयंकर वाला मजा आएगा। तो गूगल करके उनके आप क्या पढ़ सकते हैं बच्चों, लेटर पढ़ सकते हैं। तो आपको इतना ध्यान देना है कि लाइट एक पार्टिकल की तरह बिहेव करता है। अब एक्चुअल में कैसे बिहेव करेगा पार्टिकल की तरह उसकी भी फील दूंगा, लेकिन थोड़ा सा आपको उसके लिए बच्चा पार्टी यहां पर रुकना पड़ेगा। चलिए आइए। तो भाई लाइट फोटोन होता है, अगर भाई पार्टिकल है तो स्पीड ऑफ फोटोन कितनी होगी वैक्यूम में, आप सब जानते हैं, जल्दी बताइए चीख चीख कर। मैंने कहा एकदम बेसिक से बताऊंगा सो that आपको फील आए। Three into ten to the power eight metre per second की इसकी क्या होती है बच्चों, स्पीड होती है। अगर किसी मीडियम में मैं बात करूं स्पीड कितनी हो जाएगी बच्चों, C speed of light divided by mu. Mu क्या हो जाता है बच्चों, refractive index of that particular medium हो जाता है। आपको इस नोट्स के पीडीएफ भी मिल जाएगी, you don't worry at all. आप बस यहां पर बच्चों शुरू से लेके आखिरी तक टिका रहिए, मजा दिलाने का काम आपको मेरा है। बच्चों rest mass of photon Einstein ने बताया जीरो होता है, फोटोन का कोई मास नहीं होता है, रेस्ट मास कुछ नहीं होता है, पूरी की पूरी एनर्जी होती है। मास एनर्जी इक्विवेलेंस के अनुसार उन्होंने बता दिया। फोटोन जिंदगी भर चलता रहेगा स्पीड ऑफ लाइट से। और अगर अभी अभी रिलेटिविटी और क्वांटम मैकेनिक्स की बात हुई तो मैं आपको बता दूं बच्चों, फोटोन स्पीड ऑफ लाइट से चलता है, और अगर कोई भी पार्टिकल स्पीड ऑफ लाइट से चलता है तो उसके लिए टाइम एग्जिस्ट नहीं करता है। यही है रिलेटिविटी की theory. If a particle is travelling with a speed of light then time didn't exist for that particular particle. आप भी स्पीड ऑफ लाइट से चलने लगो, टाइम आपके लिए भी रुक जाएगा। टाइम डाइल्यूशन, डायलेशन बोलते हैं इसको। बताऊंगा समय आने पे सब सिखाऊंगा, राइट। सो भाई रेस्ट मास ऑफ फोटोन आपका कितना हो जाता है, जीरो। चार्ज ऑन फोटोन बच्चों, चार्ज भी जीरो होता है। अगर चार्ज फोटोन के ऊपर जीरो है तो एक बात बताइए, इसके अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड में डालूंगा तो इसके ऊपर Q इंटू ई का फोर्स आएगा, तो बच्चों चार्ज जीरो है तो फोर्स जीरो। मैग्नेटिक फील्ड में डालूंगा अगर तो Q into V cross B का इसके ऊपर फोर्स लगेगा मैग्नेटिक फील्ड का, लेकिन चार्ज जीरो है तो मैग्नेटिक फोर्स भी जीरो। तो आप एक बात बताओ मेरे को, यहां पर ना इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है ना मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, तो अगर मैं फोटोन को एक इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर छोड़ दूंगा तो वो अनडिफ्लेक्टेड जाएगा या नहीं जाएगा? आप बताएंगे जाएगा या नहीं जाएगा? नहीं जाएगा, क्योंकि कोई फोर्स ही नहीं लग रहा है। लिखा हुआ है photon can't be charge, this is why can not be deviated in electric and magnetic.
यही तो फोटॉन की ब्यूटी है, चार्ज नहीं है, मास नहीं है, प्योर एनर्जी है एच एफ। किन्होंने बताया? प्लांक्स ने बताया। ये बेसिक समझ लो, photoelectric effect हवा में उड़ा देंगे और ऐसा फील दिला देंगे कि जिंदगी में कोई आपको नींद में उठा के भी पूछे photoelectric effect तो आप उसको बता रहे होंगे। ये मेरा वादा है आपसे, लेकिन यहाँ टिके रहना है आपको, बस इतना ध्यान रखना है। तो भाई आपने सर कहा एक फोटॉन के पास एनर्जी होती है एच एफ की, किन्होंने बताया? प्लांक्स ने बताया। एक फोटॉन के पास, this is the energy of one photon, one photon, एक फोटॉन के पास इतनी एनर्जी होती है। एच क्या है यहाँ पे बच्चा पार्टी? प्लांक्स कांस्टेंट है। प्लांक्स कांस्टेंट 6.626 into ten to the power minus thirty four joule second होता है, वो यहां पर लिखा हुआ है, राइट। फ्रीक्वेंसी, भाई फ्रीक्वेंसी के बारे में कुछ बातें अभी करना बहुत जरूरी है। फ्रीक्वेंसी समझ गए तो आगे जाके आप चीजों को समझ जाओगे। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? Number of oscillation a particle is doing in one time period. यानी कि अगर मेरा पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है और वो एक सेकंड में 10 बार इस सर्कल के चक्कर काटता है तो उसकी फ्रीक्वेंसी 10 हो जाएगी। अगर मेरा पार्टिकल 25 बार ऊपर नीचे हो रहा है एक सेकंड में तो उसकी फ्रीक्वेंसी 25 हो जाएगी। अगर आप उसके घर के चक्कर दिन में 15 बार काट रहे हो तो आपकी फ्रीक्वेंसी पर डे की 15 हो जाएगी। अगर आपको आपके पिताजी के चाटे पड़ रहे हैं दिन में 50, तो पिताजी के चाटे पड़ने की फ्रीक्वेंसी पर डे की कितनी हो जाएगी? 50 हो जाएगी। तो भाई फ्रीक्वेंसी क्या होता है? Number of oscillation made in a unit time period. एक टाइम पीरियड में कितने ऑसिलेशन हो रहे हैं, ऊपर नीचे फड़ाफड़ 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 पड़ रहे हो, या आप उसके घर जा रहे हो, या आप चक्कर काट रहे हो, जो भी है, एक यूनिट टाइम पीरियड में आप कितने चक्कर काट रहे हो उसको कहा जाएगा फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी। समझ आता है? सेशन अच्छा लग रहा है तो बच्चों मैं बहुत कम आता हूं स्कूल पे पढ़ाने, जल्दी से अपने दोस्तों के साथ अगर आप शेयर कर देंगे तो आज सबका भला हो जाएगा, सबका भला हो जाएगा। लेकिन आपको पता है मैं जेई और नीट पे पढ़ाता हूँ, ऑन रिक्वेस्ट यहाँ पर आया हूँ सो that आपका मार्क्स बूस्टअप हो, हो सके। और सबसे बड़ी बात, संडे के दिन आया हूँ अपनी छुट्टी खराब करके, तो आपको ये आपका दायित्व बनता है कि एक बार फटाफट फटाफट सब में बच्चों ये सेशन को आप शेयर कर दीजिए प्लीज। चलिए तो भाई फ्रीक्वेंसी की बात करता हूं। फ्रीक्वेंसी डिपेंड किसके ऊपर करेगी? फ्रीक्वेंसी ध्यान रखना सिर्फ और सिर्फ सोर्स के ऊपर डिपेंड करेगी। ये पॉइंट समझो, यही photoelectric effect मैं आगे लेकर जाऊंगा, एनर्जी को फ्रीक्वेंसी से जोड़कर बताऊंगा। फ्रीक्वेंसी सिर्फ और सिर्फ सोर्स पे डिपेंड करेगी। सर कैसे? सर फील फील नहीं आ रहा। मान लो आपको दायित्व मिला, आपको चांस मिला मेरे से हाथ मिलाने का, तो आप आओगे हाथ मिलाओगे। अब मैं अपना हाथ अगर एक बार एक सेकंड में दस बार हिलाऊंगा तो आपका हाथ कितनी बार हिलेगा, जल्दी बताइए।
कितनी बार हिलेगा? सर 10 बार हिलेगा। ऑब्वियसली मेरा हाथ आपके हाथ से जुड़ा है और मैं आपका हाथ हिला रहा हूं एक सेकंड में 10 बार, तो मेरे ऊपर डिपेंड कर रहा है, मैं सोर्स हूं, मेरे ऊपर डिपेंड कर रहा है कि मैं आपका हाथ कितनी बार हिलाऊं। मैं 20 बार भी हिला सकता हूं, मैं 25 बार भी हिला सकता हूं, लेकिन अगर मैं सोर्स हूं, मेरे में जान तो है नहीं, तो क्या मैं एक बार में अगर 10 बार हिलाता रहा तो एक बार में आपका हाथ भी 10 बार हिलेगा या नहीं हिलेगा? हाँ या ना? हाँ या ना? हाँ जी सर हिलेगा, 10 बार हिलेगा बिल्कुल। तो भाई फ्रीक्वेंसी सोर्स के ऊपर डिपेंड करती है। मान लो एक सोर्स है, वो 10 बार हाथ हिला सकता है आपका, तो 10 बार हिलेगा। अब मैंने सोर्स चेंज कर दिया, 20 बार हाथ हिला सकता है, तो अब आपका हाथ कितनी बार हिलेगा? 20 बार। तो फ्रीक्वेंसी तभी चेंज होगी, ध्यान रखना, जब आपका सोर्स चेंज होगा, अदरवाइज फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं हो सकती। Frequency depends only and only on source. Medium change कर दो यार, मैं आपसे हाथ मिला रहा हूं, मैं 10 बार आपका हाथ हिला रहा हूं, मेरे को ले जाके पानी में पटक दो तब भी 10 बार हिला रहा हूं आपका हाथ, मेरे को ले जाके केरोसिन में पटक दो, मेरे को ले जाके हवा में पटक दो, मेरे को ले जाके वैक्यूम में पटक दो, मेरे को ले जाके ग्लिसरीन में पटक दो, मेरे को ले जाके अल्कोहल में पटक दो, अगर मैं 10 बार हाथ हिला रहा हूं आपका तो आपका हाथ भी 10 बार हिलेगा। मीडियम के ऊपर फ्रीक्वेंसी डिपेंड नहीं करेगी, नहीं करेगी, नहीं करेगी। ये बात आपको अभी ध्यान रखना है। समझ आता है? बहुत बढ़िया। यहाँ पे अजय पूछ रहे हैं कौन सा चैप्टर है सर? बेटा dual nature of radiation and matter है, जिसमें अपन आज photoelectric effect पढ़ने जा रहे हैं। राइट बच्चा पार्टी? चलिए चलिए चलिए, हे भगवान अब क्या बोले ऐसे बच्चों, कोई बात नहीं बच्चा। चलिए तो अब जरा फ्रीक्वेंसी की बात हो ही रही है तो आइए कुछ बातें कर लेते हैं एनर्जी के बारे में। बहुत अच्छे से देखना, डायरेक्ट बेसिक रखने वाला है ये आपका photoelectric effect का। देखिए आइए और समझिए बच्चों, अभी अभी आपने देखा एनर्जी ऑफ वन फोटोन कितनी आ रही थी, एनर्जी ऑफ वन फोटोन आपकी आ रही थी एच एफ, हाँ या ना? हाँ सर, एक सिंगल फोटोन के पास इतनी एनर्जी रहती है where F is the frequency and H is the Planck's constant, हाँ या ना? तो एक बात बताओ, क्या मैं यहां से ये लिखूं तो किसी को दर्द होगा? एच तो Planck's constant is directly proportional to frequency. तो अब सुनो, photoelectric effect समझना है तो फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह देखो, एनर्जी को फ्रीक्वेंसी की तरह देखो।
फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह देखो, एनर्जी को फ्रीक्वेंसी की तरह देखो। अजय मोहन तिवारी पूछ रहे हैं इतना कम स्टूडेंट क्यों है? बेटा मैं आपको बता दूं, मैं जेई नीट में पढ़ाता हूँ, मेरी बहुत कम क्लास यहाँ रहती है, तो कोई बच्चा मेरे को अभी एज सच यहाँ पर जानता नहीं है, लेकिन अगर आप आके देखेंगे तो आपको पूरा टॉपिक का फील मैं देने के लिए तैयार हूँ। अभी आप समझ भी गए होंगे। तो आप बस इतना कर दीजिए, फटाफट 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 एक बार सेशन शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सएप, अपने टेलीग्राम ग्रुप में, और बता दीजिए कि भाई, बता दीजिए कि भाई आदित्य सर आज स्कूल वाले चैनल पे पढ़ाने आए हैं, पढ़ लो, आपका भला हो जाएगा, राइट। वैसे मैं नीट और जेईई वाले बच्चों को पढ़ाता हूँ। चलिए आ जाइए। तो भाई साहब, भाई साहब energy is directly proportional to frequency, तो हमेशा फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह देखेंगे, एनर्जी को फ्रीक्वेंसी की तरह देखेंगे। यहीं पर लिख लो, कॉपी में हिंदी में लिख लीजिए, फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह देखेंगे, एनर्जी को फ्रीक्वेंसी की तरह देखेंगे, because energy is directly proportional to frequency. Frequency बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी घटेगी, फ्रीक्वेंसी घटेगी, फ्रीक्वेंसी घटेगी, एनर्जी घटेगी। यही आपको ध्यान रखना है, एनर्जी बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, राइट बच्चा पार्टी? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, extreme support, thank you Aditya, thank you, thank you. तो बच्चा पार्टी एक बात बताओ, frequency is equals to C by lambda लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं? सर ये फॉर्मूला लिख तो देते हैं, मेरे समझ नहीं आता है कि भाई क्या हो गया। ये फॉर्मूला लिख तो देते हैं लेकिन मेरे समझ नहीं आता है कि भाई साहब ये क्या हो गया। देखो देखो देखो, आराम से देखो, मैं पढ़ाता हूं आपको। Speed is equals to distance upon time लिखते हैं या नहीं लिखते हैं? स्पीड ऑफ लाइट सी हो जाती है। बच्चों lambda is a wavelength, lambda is a wavelength, wavelength is equals to, बच्चों टाइम तो टाइम होता है, तो एक बात बताओ यहां से one upon time, one upon time is equals to C by lambda हो गया या नहीं हो गया? One upon time is equals to C by lambda हो गया, तो वन अपॉन टाइम ही तो आपकी फ्रीक्वेंसी होती है। तो बच्चा party frequency is equals to C by lambda हो गया या नहीं हो गया? एक्चुअल में ये जो फॉर्मूला आया है ये speed is equals to distance upon time से आया है, जो कि आप पांचवी कक्षा से पढ़ते आ रहे हो। समझ आया, राइट? तो अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो बच्चों एनर्जी ऑफ ईच फोटोन में ये भी लिख सकता हूं एच सी बाय लैम्डा। बच्चा पार्टी एच कांस्टेंट सी कांस्टेंट, तो क्या मैं यहां से ये लिख दूं energy is inversely proportional to lambda, यानी जितनी बड़ी वेवलेंथ होगी उतनी कम उसमें एनर्जी होगी। विबग्योर का भी यहीं से कॉन्सेप्ट निकल आ जाता है, लेकिन मैं अभी विबग्योर के ऊपर नहीं जाने वाला हूं। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए अपन समय बचा लिया, राइट।
अब बार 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 आप बच्चों इसको एच और सी की वैल्यू तो कांस्टेंट है, एच की 6.625 into ten to the power minus thirty four और सी की 3 into ten to the power, बता रहा हूं विवेक कुमार सब बताऊंगा, रखेंगे तो बच्चों आप यहां से डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। एनर्जी आपकी कितनी आ जाएगी बच्चा पार्टी, एनर्जी आ जाएगी आपकी two into ten to the power minus of twenty five by lambda, minus of twenty five by lambda joule. कब? जब आपका लैम्डा मीटर में होगा। अगर आप लैम्डा को मीटर में रखेंगे तो डायरेक्ट बच्चों एस सी की value two into ten to the power minus of twenty five आ जाएगी। या अगर आप लैम्डा को बच्चों एंगस्ट्रॉम में रख रहे हैं तो एनर्जी कितनी हो जाएगी आपकी one two four double zero lambda angstrom में अगर आप रखेंगे तो उस पर्टिकुलर टाइम पे एनर्जी आपकी आती है बच्चों इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। आप डायरेक्ट याद भी कर सकते हैं, क्यों? समय बचेगा। जब स्कूल में आपका क्वेश्चन आएगा एच की वैल्यू सी की वैल्यू रख के कैलकुलेट करेंगे तो डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट में one two four double zero रख देना और लैम्डा को एंगस्ट्रॉम में रख देना। अगर मीटर में दिया होगा तो ten to the power minus ten से उसका मल्टीप्लीकेशन कर देना, बात तो एक ही है, समझ आता है यहां तक क्लियर। कॉन्सेप्ट आगे क्या लेके जाना है, यहां से कॉन्सेप्ट आगे ये लेकर जाना है कि एनर्जी को फ्रीक्वेंसी की तरह देखेंगे, फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह देखेंगे। फ्रीक्वेंसी बढ़ गई तो एनर्जी बढ़ जाएगी, फ्रीक्वेंसी घट गई तो एनर्जी घट जाएगी, and vice versa also applicable, right. जल्दी से बता दीजिए बच्चों यहां तक मजा आया या नहीं आया, बस एक बार कमेंट करके इतना बता दीजिए यहां तक का सेशन आपको कैसा लगा, आपके दिमाग तक वो बात बात पहुंच पा रही है जो मैं पहुंचाना चाह रहा हूं, जो मैं बोल रहा हूं आपको फील हो रहा है। तो photoelectric effect आगे आपका 100% क्रिस्टल क्लियर, एक एक ग्राफ आपको बहुत अच्छे से मैं समझा दूंगा। यहां पर इस बात का आपको बच्चा ध्यान रखना है। जल्दी से एक बार कमेंट्स में बता देंगे बच्चों कैसा लगा अभी तक का सेशन, राइट। चलिए तो भाई साहब आपसे बोला जाए एनर्जी ऑफ लाइट। अब एक बात बताओ, लाइट क्या है? Light is a collection of photon, यही पढ़ते आए हैं। यानी बहुत सारे अगर आप फोटोन मिला लेंगे तो वो लाइट बन जाएगी या नहीं बन जाएगी? हाँ जी सर बन जाएगी। तो एक बात बताओ, एक फोटोन की एनर्जी कितनी हो जाएगी? सर एक फोटोन की एनर्जी अभी अभी आपने बताया एच एफ हो जाएगी। तो बच्चों लाइट के अंदर कितने फोटोन है? एन नंबर ऑफ फोटोन है। और अगर लाइट के अंदर एन नंबर ऑफ फोटोन है तो आप मेरे को बताओ एनर्जी ऑफ लाइट कितनी होगी? एनर्जी ऑफ लाइट कितनी होगी? अच्छे से देखो, light is a collection of photon, एक फोटोन के पास एनर्जी कितनी हो जाएगी बच्चा पार्टी? एच एफ की हो जाएगी। और एन नंबर ऑफ फोटोन है तो एन इंटू एच एफ लिख दूंगा तो क्या किसी को दर्द होगा?
बताइए क्या किसी को जरा सा भी दर्द होगा क्या? बिल्कुल भी दर्द आपका यहां पर नहीं होना चाहिए। तो अगर कभी क्वेश्चन ऐसा आए, आपको बहुत सारा डेटा दे दे और बोल दे कि find the number of photon, find the number of photon, तो बच्चा पार्टी यहां से नंबर ऑफ फोटॉन एन क्या निकाल सकता हूं मैं, आप खुद बताइए। Energy of light, energy of light divided by H F निकाल सकता हूं या नहीं निकाल सकता? हाँ या ना? Number of photon energy of light divided by H F निकाल सकता हूं, राइट। तो एक बात देखिए, ये क्या आया आपके पास, ये आया आपके पास नंबर ऑफ फोटॉन, राइट। पते की बात, क्या फोटॉन आधा एग्जिस्ट करता है दुनिया में? आधा, पौना, देवड़ा, ढाई, पौने तीन, सवा चार, ऐसा फोटॉन एग्जिस्ट नहीं करता। फोटॉन पूरा एग्जिस्ट करता है जिसकी एनर्जी एच एफ दी जाती है। एक फोटॉन की एनर्जी एच इंटू एफ होती है, यानी कि क्या मैं ये बोल सकता हूं मेरा फोटॉन क्वांटाइज्ड है? हाँ या ना? क्वांटाइज्ड होगा या नहीं होगा? क्वांटाइज यानी कि एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर ऐसी ही होगी, फ्रैक्शन में कभी नहीं होगी। 1.2 फोटॉन मिल गए, 3.5 फोटॉन मिल गए, 100.18 फोटॉन मिल गए ना, फोटॉन हमेशा क्वांटाइज्ड रहेगा। इसका मतलब कि बच्चा पार्टी वो एक होगा, दो होगा, तीन होगा, दस होगा, सौ होगा, एक लाख करोड़ होगा, पच्चीस लाख करोड़ होगा, लेकिन बच्चों हमेशा वो होल नंबर में मिलेगा, मिलेगा, मिलेगा। यहां तक कोई दिक्कत बच्चा पार्टी? चलिए, अपन ने अभी तक सिर्फ देखो मैं कॉन्सेप्ट रिवाइज करवाते जा रहा हूं आपको सो दैट आपको आगे कोई दिक्कत ना हो। पहला कॉन्सेप्ट आपका एनर्जी ऑफ वन फोटॉन कितनी होती है, एच एफ होती है। उसके बाद अपन ने देखा energy directly proportional to frequency होती है, यानी फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह, एनर्जी को फ्रीक्वेंसी की तरह देखेंगे। तीसरा कॉन्सेप्ट अपन ने समझा जहां पे आप सबसे बड़ी गलती करते हो, अगर एनर्जी ऑफ लाइट बोलता है तो आप एनर्जी ऑफ फोटॉन निकल के आ जाते हो ना, वहां पे नंबर ऑफ फोटॉन का मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा, बिकॉज बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे फोटॉन मिलकर बहुत सारे फोटॉन मिलके आपकी लाइट बनाते हैं। Light is a collection of photon, light is a collection of photon, right बच्चा पार्टी? बहुत अच्छे सुमित शर्मा, बहुत बढ़िया विवेक कुमार। मैं बताऊंगा बच्चों क्या होता है, कैसा होता है। नाउ नेक्स्ट टॉपिक आता है बच्चों अपना power of light. Power of light, power क्या होता है भाई साहब, आप खुद बताओ। सर पावर होता है total energy per unit time. हाँ एकदम सही बात है, एनर्जी पर यूनिट टाइम। देखिएगा यहाँ पे पावर होता है आपका।
Energy per unit time. भाई साहब किसकी एनर्जी, किसकी एनर्जी सर? फोटॉन की एनर्जी या लाइट की एनर्जी? फंस गए, यही फंस गए, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना, यही फंस गए। फोटॉन की एनर्जी या लाइट की एनर्जी, किसकी एनर्जी, किसकी एनर्जी बताइए? लाइट की एनर्जी। हमेशा ध्यान रखना, पावर लाइट की एनर्जी के लिए डिफाइन होती है। किसके लिए डिफाइन होती है? लाइट की एनर्जी के लिए डिफाइन होती है। तो अगर ऐसा है तो एक बात बताइए, पावर क्या होगा? एनर्जी ऑफ लाइट अभी आपने निकाला सर, एक फोटोन की एनर्जी एच एफ होती है, एच एफ होती है, एनर्जी ऑफ लाइट इतना हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टाइम कर दूंगा, N H F by T आपका क्या हो जाएगा बच्चा party? N H F by T आपका पावर ऑफ लाइट हो जाएगा। तो आपसे पता क्वेश्चन यहां से नहीं पूछता है, क्वेश्चन कहां से बोलेगा? Find the number of photon per unit time. आपसे बोलेगा find the number of photon per unit time. तो अगर जब आपसे ऐसा बोलेगा तो एक बात बताओ बच्चा पार्टी, यहां से एन अपॉन टी अलग कर लेता हूं, एन अपॉन टी अलग कर लेता हूं, तो यहां पे क्या पावर डिवाइडेड बाय एच एफ आएगा या नहीं आएगा? हाँ या ना? ये क्या है भाई साहब? ये है आपका number of photon, number of photon per unit time. ये क्या है भाई साहब आपका number of photon per unit time है, है, है। पावर भी समझ आ गया। हमेशा ध्यान रखना पावर लाइट की एनर्जी पर डिफाइन होती है, पावर लाइट की एनर्जी पर डिफाइन होती है। एनर्जी पर यूनिट टाइम होता है आपका पावर, लेकिन किसकी एनर्जी, फोटोन की या लाइट की? लाइट की एनर्जी। ये बात आपको बच्चों खासा ध्यान रखनी है। चलिए अब अगेन बहुत इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट स्टार मार्क मैंने क्या कराया था, एनर्जी फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह देखेंगे बच्चों। नेक्स्ट आता है आपका intensity, very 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 important. Intensity क्या होता है? इंटेंसिटी होता है total energy incident on a unit area per unit time. एक यूनिट टाइम में एक यूनिट एरिया के ऊपर लाइट की कितनी एनर्जी इंसिडेंट हो रही है। फिर से फिर से फिर से, एक यूनिट एरिया के ऊपर एक यूनिट टाइम में लाइट की कितनी एनर्जी इंसिडेंट हो रही है, उसको intensity of that particular light कहा जाएगा। यानी आपके आस, आपके जो रेडिएशन इंसिडेंट हो रहे हैं ओवर अ सरफेस, वो एक यूनिट एरिया पे एक यूनिट टाइम में कितने इंसिडेंट हो रहे हैं उसको इंटेंसिटी कहा जाएगा। तो भाई साहब इंटेंसिटी कैसे डिफाइन हुई? इंटेंसिटी आपकी डिफाइन हुई, इंटेंसिटी आपकी डिफाइन होती है बच्चों एनर्जी per unit area per unit time. भैया किसकी एनर्जी लाइट इंसिडेंट हो रही है ना, फोटोन की नहीं लाइट की। आई होप आप लोगों के जो छोटे छोटे डाउट थे वो क्लियर होते जा रहे होंगे। फोटोन के लिए क्यों नहीं बेटा, एक फोटोन कितना सा होता है बता सुमित, एक फोटोन कितना सा होता है? और light is a collection of photon, तो बच्चों लाइट के अंदर अरबों फोटोन होते हैं। तो अब आप मेरे को बताओ, आप पावर फोटोन के लिए डिफाइन करोगे या लाइट के लिए डिफाइन करोगे? आप खुद बताइए, बताओ मेरे को। हाँ सर ऑब्वियसली किसके लिए डिफाइन करेंगे जल्दी बताओ, लाइट के लिए डिफाइन करेंगे या नहीं करेंगे? इसको साइड में पटकते हैं, चलो अभी इसको डिलीट करते हैं, अभी इसको डिलीट करते हैं। आइए तो एक बात बताओ बच्चा party, energy per unit time, energy per unit time power हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ या ना? अलग अलग फॉर्मूले, बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट यहां से निकल के आएगा, पावर पर यूनिट एरिया। अच्छे से देखो, एनर्जी पर यूनिट टाइम आपका क्या बन गया बच्चा पार्टी, पावर बन गया। यानी कि पावर पर यूनिट एरिया भी आपका क्या कहलाएगा, इंटेंसिटी कहलाएगा। अभी अभी आपने पावर का फॉर्मूला क्या निकाला, एन एच एफ बाई टी, चलो रख देते हैं एन एच एफ या इससे ऊपर से ही रख देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट। देखिए बच्चों यहां से इंटेंसिटी निकल के आएगा energy N into H F divided by area A into T. बच्चा पार्टी अगर आप बहुत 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 अच्छे से देखेंगे सो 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 सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर अब आने वाली है। देखिए इंटेंसिटी जो है आपकी ये directly proportional to number of photon है। इंटेंसिटी जो है आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी है, H constant, area constant, time constant. एक यूनिट टाइम पे यूनिट एरिया पे कितने रेडिएशंस आ रहे हैं। तो एक बात बताओ, अगर आपका if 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 very important, if source is fixed, अगर बच्चा पार्टी सोर्स फिक्स्ड है तो फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? और अगर फिक्स्ड हो गई तो कांस्टेंट हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? तो एक बात बताओ, intensity directly proportional to number of photon होगा या नहीं होगा? लेकिन कब, लेकिन कब, लेकिन कब? अगर आपका सोर्स फिक्स्ड है तो। भाई सोर्स फिक्स्ड, हाथ मिलाने वाला, अगर सोर्स सोर्स फिक्स तो बच्चों आपका क्या हो जाएगा, आप खुद बताइए, आपका फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट। दस ही बार हिला पाऊंगा या नहीं हिला पाऊंगा हाथ आपका, हाँ या ना? हाँ जी सर, एकदम सही बात है। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है बच्चे, तो एक बात बताइए हमको, सोर्स फिक्स तो फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड, तो intensity is directly proportional to number of photon, यानी जितने ज्यादा नंबर ऑफ फोटॉन होंगे उतनी ज्यादा इंटेंसिटी होगी, या फिर जितनी ज्यादा इंटेंसिटी होगी मैं समझूँगा कि उतने ज्यादा नंबर ऑफ फोटॉन आ रहे हैं। लेकिन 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 कब? जब आपका सोर्स फिक्स्ड होगा। अगर सोर्स फिक्स्ड नहीं होगा तो बच्चों इंटेंसिटी दोनों के ऊपर डिपेंड करेगी, इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है। यानी कि अगर सोर्स फिक्स्ड नहीं हुआ तो आपकी इंटेंसिटी फ्रीक्वेंसी के ऊपर भी डिपेंड करेगी, आपकी इंटेंसिटी नंबर ऑफ फोटॉन के ऊपर भी डिपेंड करेगी। H constant, A constant, time constant. समझ आया? हाँ या ना? समझ आया? उतने ही स्लैब पड़ेंगे। एकदम सही, बिल्कुल सही। यानी कि भाई साहब सिंपल सा फंडा, intensity is directly proportional to number of photon होता है। ये बात आपको खासा ध्यान रखनी है। दो कॉन्सेप्ट यहां से photoelectric effect के लिए अपन को लेकर जाना है। Intensity directly proportional to number of photon if source is fixed and energy is directly proportional to frequency. अगर ये दो पॉइंट आपको समझ आ गए और फील हो गए, यानी कि जितनी ज्यादा एनर्जी उतना ज्यादा फ्रीक्वेंसी, जितनी ज्यादा इंटेंसिटी उतनी ज्यादा वो, समझ आता है, राइट? चलिए चलिए चलिए। सो भाई साहब आइए अब थोड़े क्वेश्चन हो जाए। ये वाला क्वेश्चन एससीबी का है, लेकिन उसके पहले थोड़ा सा छोटा क्वेश्चन कर लेते हैं। आ जाइए, छोटा छोटा करेंगे ना, आराम से आइए, आराम आराम से देते हैं ना हम आपको कॉन्सेप्ट, धीरे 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 हम आपको कॉन्सेप्ट देंगे। क्या बोल रहे हैं? What is the effect on number of photon if intensity is doubled? आपसे क्या बोला है? इंटेंसिटी को डबल कर दिया है तो नंबर ऑफ फोटॉन कितने होंगे बताइए, फटाक से बताइए। अब एक बात बताओ, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कहीं सोर्स की बात की क्या? नहीं। अगर सोर्स की बात नहीं की, अगर फ्रीक्वेंसी की बात नहीं की, तो बाय डिफॉल्ट मान के चलना है आपको कि आपका सोर्स फिक्स्ड है, आपकी फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड है। तो भाई साहब बाय डिफॉल्ट आपका फ्रीक्वेंसी कैसी हो जाएगी? कांस्टेंट। क्यों? क्योंकि जब बोला ही नहीं है तो मैं क्यों छेड़ू? एज सिंपल एज दिस। नहीं बोला मैं नहीं मानूँगा, मैं नहीं बोलूँगा, राइट? तो एक बात बताओ, since intensity is directly proportional to number of photon, अगर इंटेंसिटी दो गुना हो गई है तो बच्चों नंबर ऑफ फोटॉन भी दो गुना हो गए होंगे या नहीं हो गए होंगे? यानी number of photon will also become double, हाँ या ना?
तो ये था बच्चों, वो बोलते ना कि खाना खिलाने से पहले थोड़ा सा, अ, स्टार्टर खिला दो, तो ये मैंने अभी आपको स्टार्टर खिलाया। आइए अब थोड़ा मेन कोर्स की तरफ चलते हैं। चलो, ये क्वेश्चन है बच्चों एस सी वी यानी एस सी वर्मा का। करिए, क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है भाई साहब? What is the effect on number of photon if intensity and frequency both becomes double? Intensity भी बढ़ा दी, फ्रीक्वेंसी भी बढ़ा दी, तो नंबर ऑफ फोटोन आपको बताना है कितने होंगे, कितने होंगे, कितने होंगे। अब करो, ले लो एक मिनट ले लो, मेरे को कोई जल्दी नहीं है, करो। लेकिन खुद से नहीं करोगे तो कभी नहीं सीख पाओगे, और कभी नहीं सीखोगे तो बेटा भंवर में फंसते रहोगे, एक वीडियो से दूसरे वीडियो, दूसरे वीडियो से तीसरे वीडियो। लेकिन जहां पर भी सीखना चालू करेंगे उस दिन आपको पता लगेगा आप वही वीडियो देखकर सीख गए। तो बस शुरू से लेके आखिरी तक अगर आप बने रहेंगे तो बच्चों फिर कोई आपको दिक्कत, परेशानी, झंझट, दुविधा आएगी ही नहीं। चलिए मेरी बारी, बस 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 रुक जाइए। यहां पर देखिए, आप देख रहे हैं intensity directly proportional to N, intensity directly proportional to F, दोनों के प्रोपोर्शनल होती है। एक बात बताओ, फ्रीक्वेंसी अगर चेंज हुई है, फ्रीक्वेंसी अगर डबल हुई है तो सोर्स चेंज हुआ होगा या नहीं हुआ होगा? अगर फ्रीक्वेंसी डबल हुई है तो सोर्स चेंज हुआ होगा या नहीं हुआ होगा, आप बताइए मेरे को। Sir, since intensity is directly proportional to frequency and intensity is directly proportional to number of photon, तो आपसे यहां से क्या पता लग रहा है बच्चों? यहां से आपको पता लग रहा है intensity is directly proportional to N F, यानी कि number of photon is directly proportional to intensity divided by frequency. तो एक बात बताइए, फ्रीक्वेंसी भी दो गुना बढ़ गई, इंटेंसिटी भी दो गुना बढ़ गई, फ्रीक्वेंसी भी दो गुना बढ़ गई, क्या नंबर ऑफ फोटोन कांस्टेंट रहे या नहीं रहे? हाँ, नंबर ऑफ फोटोन में कोई चेंज ही नहीं आएगा क्योंकि इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी दोनों चेंज हुई है, और अगर फ्रीक्वेंसी चेंज हुई है तो सोर्स भी चेंज हुआ होगा। तो मतलब कि फ्रीक्वेंसी चेंज की है तो बच्चों इंटेंसिटी उसके ऊपर भी डिपेंड करती है। Frequency depends on number of photon only and only when the when the source is same. Source अगर आपका चेंज नहीं हो रहा है तो आपको ये मान के चलना है कि भाई आपकी फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट है। लेकिन अगर फ्रीक्वेंसी चेंज हुई है तो आपका सोर्स की चेंज हुआ है, हाँ या ना? फ्रीक्वेंसी चेंज हुई है तो आपका सोर्स भी चेंज हुआ है। मजा आया? मजा आया या नहीं आया? ये है फील, ये है basics of photoelectric effect. लोग बाग आपको 20 मिनट 25 मिनट में photoelectric effect पढ़ा के बढ़ गए होंगे आगे, लेकिन बेटा अभी कितना हो गया, 36 मिनट 56 सेकंड, यानी सैंतीस, थर्टी सेवन मिनट सिर्फ और सिर्फ आपको बेसिक बताए हैं photoelectric effect के। दो ही बेसिक हैं जो आपको ध्यान रखना है, energy is directly proportional to frequency and frequency depends upon the source. और दूसरा था आपका, दूसरा क्या था बच्चों, intensity is directly proportional to number of photon when frequency is fixed. बस ये दो चीज आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद photoelectric effect अपन धुआं धुआं करने वाले हैं। आ जाइए, चलिए भाई साहब थोड़ी सी बातें करते हैं। इलेक्ट्रॉन इमिशन क्या होता है? सबसे पहले बच्चों इलेक्ट्रॉन इमिशन क्या होता है कि कोई भी मटेरियल भाई एटम्स के बने हुए हैं और एटम्स हैं तो उनके भाई आजू बाजू इलेक्ट्रॉन घूम रहे होंगे, तो किसी भी मटेरियल से इलेक्ट्रॉन निकालने की जो प्रोसेस होती है उसको इलेक्ट्रॉन इमिशन कहा जाता है। ये लकड़ी है, लकड़ी में भी इलेक्ट्रॉन है, लोहा है, लोहे में भी इलेक्ट्रॉन है, कैमरा सामने है, कैमरे में भी इलेक्ट्रॉन है, लाइट है, लाइट में भी, सॉरी लाइट बोल रहा हूँ, ट्यूब लाइट का जो ढांचा है उसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन है, है ना। तो अगर मेरे को किसी भी मटेरियल से इलेक्ट्रॉन पुच करके बाहर निकालना है तो वो अलग-अलग मेथड से निकाला जाता है। उसी को मैंने क्या लिखा, टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉन एमिशन। अब इलेक्ट्रॉन इमिशन यानी इलेक्ट्रॉन एमिट किए जा सकते हैं किसी भी मटेरियल की सरफेस से अलग-अलग प्रोसेस द्वारा। क्या बोला मैंने? इलेक्ट्रॉन एमिट किए जा सकते हैं किसी भी मटेरियल की सरफेस से अलग-अलग प्रोसेस द्वारा। अब वो जो अलग-अलग प्रोसेस हैं उनको पढ़ता हूं बच्चों। पहली प्रोसेस है आपकी थर्मियोनिक इमिशन। नाम ही बता रहा है थर्मियोनिक इमिशन, यानी कि क्या भाई, थर्मियॉन्स, थर्मियोनिक इमिशन, थर्मल यानी कि हीट। जब भी आप एक मेटल की सरफेस को बच्चों हीट करते हैं, जब भी आप मेटल की सरफेस को हीट करते हैं, अब आप मेरे को एक बात बताओ बहुत सिंपल सी, इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस से बाहर निकलने के लिए एनर्जी चाहिए। आप उसको एनर्जी किसी भी फॉर्म में दे दो, उसको तो एनर्जी से मतलब है। आप उसको एनर्जी हीट के फॉर्म में दो, आप उसको एनर्जी इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में दो, आप उसको एनर्जी लाइट एनर्जी के फॉर्म में दो। अभी पार्टिकल थ्योरी क्या होती है, कैसे होती है, उसको भी समझाऊंगा, थोड़ा सा रुकिए। लेकिन बच्चों एक बात बताओ यार, एक तो आप लोग ना शेयर नहीं करते हो, है ना, अगर शेयर नहीं करोगे तो यार कैसे चलेगा बताइए, फिर नहीं आएंगे दोबारा से, क्या दिक्कत है।
यहाँ पर, फिर हम वहीं पढ़ाएंगे जहां पढ़ा रहे हैं। तो भाई साहब आप बताओ, अगर ये इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पर, आपने इनको एनर्जी दी और इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी हुई, तो क्या पुचुक पुचुक से ये बाहर निकलना चालू करेंगे या नहीं निकलेंगे? ऑब्वियसली। क्यों? क्योंकि इनके पास क्या आ गया है बच्चा पार्टी, एनर्जी आ गई है। एक बात बताओ, एक बात बताओ, आप घर पे बैठे हुए हो बढ़िया आराम से, माता जी आती हैं बोले ले बेटा आज 2000 का नोट, जाओ ऐश, आपको एनर्जी दे दी उनने, 2000 रुपये नहीं दी उन्होंने, आपको एनर्जी दे दी माता जी ने, जाओ बेटा ये तो रखो। क्या आप घर पर बैठोगे? सही से बताओ मेरे को, क्या आप घर पर बैठोगे? नहीं सर, 2000 रुपया है जेब में और मेरे पास मोबाइल है, ये अपने दोस्त को फ़ोन लगाया, बस बैठ आज गाड़ी में तेल तेरा भाई डलवाएगा और चलेंगे अपन घूम। ऐसे ही होता है। यानी कि भाई अगर आपके पास एनर्जी आ गई है तो आप एक्साइटेड स्टेट पर चले जाते हो, एकदम एक्साइटेड स्टेट पर, है ना। क्या बोल रहे हैं, जब फॉल कराते हैं तब इमिशन होता है। अरे बता रहे हैं भाई, बता रहे हैं, बता रहे हैं, अभी <coughs> इंसिडेंट तो बहुत बहुत बाद में आ गया, आप तो सीधा photoelectric effect पर पहुंच गए, वहां तक की कहानी तो बनाने दीजिए सुमित, सुमित जी। तो भाई इनको एनर्जी मिल गई। अब ये जो इलेक्ट्रॉन निकले हैं मेटल सरफेस से, इनको कहा जाएगा थर्मियॉन्स। इनको क्या कहते हैं? थर्मियॉन्स। क्यों? क्योंकि ये थर्मल एनर्जी लेके बाहर निकले हैं, इसलिए इनका नाम क्या हो जाता है? थर्मियॉन्स हो जाता है। एक होता है आपका फील्ड इमिशन। फील्ड इमिशन क्या होता है? आपके मेटल सरफेस को एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दीजिए, तो क्या उसके पास Q इंटू वी की एनर्जी जाएगी, यानी कि जो काइनेटिक एनर्जी जाएगी वो Q इंटू वी की चले जाएगी, यानी इलेक्ट्रॉन के पास अल्टीमेटली क्या पहुंच गया बच्चों, एनर्जी पहुंच गई, आया ना। ये एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके बीच में एक मेटल रख दीजिए तो strong electric field will provide a energy equivalent to Q into V, आया ना। अगर हो जाएगा तो भाई साहब आप बताइए मेरे को, Q इंटू वी की एनर्जी पहुंच गई तो वो एक्साइटेड स्टेट पे चले जाएंगे या नहीं चले जाएंगे? हाँ सर चले जाएंगे, यानी कि बच्चों वो क्या निकल लेंगे, अपनी एनर्जी लेके वो भी खसक लेंगे। तो बच्चों एक और टाइप जिससे आप निकाल सकते हैं काय को, इलेक्ट्रॉन्स को, ये होता है फील्ड इमिशन। लेकिन आपको जो पढ़ना है अब उस पे आ रहे हैं, जस्ट अ मिनट मैं पानी पी लूं। हम्म, बढ़िया काम, आहा। चलिए भाई फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन, आओ टॉपिक आ गया है आपका बच्चों। फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन 1887 में हर्ट्ज ने ऑब्जर्व किया था, आइंस्टीन ने नहीं ऑब्जर्व किया था। ऑब्जर्व करने वाले कौन थे? हर्ट्ज थे। लेकिन इसको एक्सप्लेन किया आइंस्टीन ने 1920 में और नोबेल प्राइज लेकर चले गए। देखने वाले हर्ट्ज थे 1887 में, एक्सप्लेन करने वाले कौन थे आपके? आइंस्टीन थे। हर्ट्ज ने बस देख लिया था, अरे यार ऐसा कुछ हो रहा है, लेकिन बता नहीं पाए थे कि क्यों हो रहा है। उस क्यों का जवाब दिया था आइंस्टीन ने और इसके लिए उसको दे दिया, उनको दे दिया गया था क्या बच्चों? नोबेल पुरस्कार, यानी नोबेल प्राइज लेकर चले गए थे 1920 में। क्या होता है आपका फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन, आइए समझते हैं। जस्ट अ सेकेंड, ये क्या हो गया, ये वर्क फंक्शन नीचे चला गया क्या? अच्छा चलिए ये आपको हम कर देंगे, डोंट वरी। आइए यहां पर समझिए भाई, जब भी किसी सूटेबल फ्रीक्वेंसी की लाइट एक फोटोसेंसिटिव मटेरियल के ऊपर गिराई जाती है तो इलेक्ट्रॉन इमिट होता है। सर इससे पार्टिकल नेचर कैसे पता लगेगा हमको? देखिए हम समझाते हैं, यहां पर आइए, अब आराम से समझाएंगे। आ गए अपन टॉपिक पे, बेसिक अपने बन चुके हैं। चलिए बच्चों, यह है आपका फोटोसेंसिटिव मटेरियल और इसके पास क्या है? इसके पास है भाई इलेक्ट्रॉन। क्या है? इलेक्ट्रॉन। अगर इसके पास इलेक्ट्रॉन है तो आप मेरे को एक बात बताइए, इसके ऊपर मैंने एक सूटेबल फ्रीक्वेंसी की लाइट गिराई, सूटेबल फ्रीक्वेंसी की यानी मोनोक्रोमेटिक लाइट गिराई। कौन सी लाइट सर? ये मोनोक्रोमेटिक लाइट क्या होता है? सिंगल कलर की लाइट। मोनोक्रोमेटिक लाइट बोले तो सिंगल कलर की लाइट, सिंगल कलर बोले तो फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड रहेगी। समझ आया क्यों बोलते हैं सूटेबल फ्रीक्वेंसी? क्योंकि मोनोक्रोमेटिक लाइट यानी कि एक लाल गिरा रहे हैं तो लाल लाइट गिरा, गिराएंगे, हरी गिरा रहे हैं तो हरी लाइट गिराएंगे, व्हाइट गिरा रहे हैं, व्हाइट तो ऑब्वियसली सातों कलर हो जाएंगे। विबग्योर का कोई भी एक कलर गिराओगे तो वो मोनोक्रोमेटिक कहलाएगा, यानी उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है बच्चा पार्टी? फिक्स होती है। तो अगर फ्रीक्वेंसी फिक्स है और साथ ही साथ आपने बच्चों इसकी इंटेंसिटी भी क्या कर दी, इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी दोनों को फिक्स कर दिया, यानी कि नंबर ऑफ फोटोन जो गिर रहे हैं वो भी फिक्स है। तो एक बात बताओ, कंचे खेले कभी? कंचे कंचे खेले? नहीं पता सर कंचे क्या होते हैं, हम तो पबजी वाली जनरेशन है, ये कंचे वगैरह क्या होते हैं हमको नहीं समझ आते। मैं समझाता हूं आपको।
पूल टेबल तो खेला होगा, पूल टेबल। तो एक बात बताओ, जब आप स्टाइगर या कैरम भी आपने खेला होगा, जब आप स्टाइगर मारते हो तो एक बॉल आपकी वाइट वॉलीबॉल या तो सॉलिड्स में जाके लगती है या तो स्ट्राइप्स में जाके लगती है, एक ही बॉल में जाके लग रही है, यानी कि एक बॉल एक बॉल को मार रही है। कंचे भी एक कंचा दूसरे कंचे को मारता है, अंटी बोलते थे अपने टाइम पे, है ना। तो भाई जब मैंने एक बॉल को फेंका और उसने दूसरी बॉल को वहां से उचका दिया, यानी कि देखो देखो देखो, यहां से एक फोटोन आया, वो इस इलेक्ट्रॉन पे लगा, इस फोटोन ने अपनी एनर्जी इलेक्ट्रॉन को दी और एनर्जी निकल गया, यानी एक फोटोन ने एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया। अब मेरे को बताओ पार्टिकल नेचर शो हुआ या नहीं हुआ? ये फोटोन, ये फोटोन एक पार्टिकल की तरह बिहेव किया या नहीं किया? एक फोटोन ने एक इलेक्ट्रॉन निकाला। सोचो सोचो सोचो, अगर वेव होता, अगर वेव होता तो ये इलेक्ट्रॉन जो है ये कुछ ऐसा जाके गिरता या नहीं गिरता सबके ऊपर, तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाने थे। अगर फोटोन आपका वेव होता तो डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट ने आपने देखा होगा डिफ्रैक्शन पैटर्न बनता और बहुत सारे इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते, लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं। जहां पे आपने इंसिडेंट की लाइट वहीं से आपका इलेक्ट्रॉन बाहर निकला, यानी कि लाइट ने आपका पार्टिकल नेचर शो किया, लाइट ने आपका पार्टिकल नेचर शो किया, कोलिजन हुआ, लाइट ने सिर्फ और सिर्फ पार्टिकल नेचर बताया, इसलिए photoelectric effect particle nature of light बताता है। फील आया? फील आया हो तो एक बार कमेंट में बता दीजिए, हाँ सर हंड्रेड परसेंट फील आ गया, आज तक नहीं समझ आया था लेकिन आज समझ आ गया कि photoelectric effect particle nature क्यों बताता है। एक बार कमेंट में बताओगे तो मेरे को भी अच्छा लगेगा, मेरा मोटिवेशन यहाँ पर बना रहेगा खड़े रहने का, जो अभी और एक डेढ़ घंटा मेरे को यहाँ पे खड़ा रहना है, तो वो तो भाई आप ही बता सकते हैं। नमस्ते महेश किंग, नमस्ते कोइना मित्रा, सुमित तो यहाँ शुरू से टिके हुए हैं, वेरी गुड। तो भाई आपने देखा कैसा पार्टिकल नेचर बताया? हाँ जी सर देखा। बेटा ये जो ये जो इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहा है इसको कहते हैं फोटो इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं? फोटो इलेक्ट्रॉन नाम होता है। थर्मियोनिक इमिशन से निकलता तो थर्मियन नाम देते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन से निकला तो फोटो इलेक्ट्रॉन नाम इसको अपन देते हैं। राइट बच्चा पार्टी, कोई दिक्कत? तो एक बात बताओ, एक फोटोन ने एक इलेक्ट्रॉन को निकाला तो एक फोटोन की एनर्जी कितनी ट्रांसफर कर सकता है मैक्सिमम से मैक्सिमम एच एफ? भाई जाके टकरा के निकाल दिया।
राइट। अब बात आती है साहब वर्क फंक्शन की। अब अपने को photoelectric effect समझ तो आया। अब ये जो स्टडी होती है, ये जो सेटअप की स्टडी होती है, ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये ग्राफ क्या होते हैं, ये सब एक एक चीज मैं आपको बहुत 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 अच्छे से समझाने वाला हूं, लेकिन उसके लिए आपको यार थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। चीजों को फील करते हुए समझना है तो टाइम देकर समझते हैं। Like a king, hi sir one problem, बिल्कुल बोलो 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 बेटा, आपकी प्रॉब्लम नहीं, नहीं जेई नीट से यहाँ पर आया हूं मैं। अभी मैं आपको ये भेज दूंगा ऐसे करके, थोड़ा सा इसमें इशू आ गया रिजोल्यूशन का, लेकिन डोंट वरी। बच्चों वर्क फंक्शन क्या होता है, पहले तो डेफिनेशन पढ़ो। Free electron in metal require minimum energy to to break the pull of nucleus and come on the surface. This minimum energy is called work function. Work function is a property of metal. क्या बात है, सुनो, अगर आपको इलेक्ट्रॉन को मेटल सरफेस से बाहर निकालना है, अगर आपको इलेक्ट्रॉन को मेटल सरफेस से बाहर निकालना है तो एक मिनिमम एनर्जी देनी पड़ती है, आया ना, एक मिनिमम एनर्जी सूटेबल फ्रीक्वेंसी देनी पड़ती है। भाई आप बताओ, न्यूक्लियस का पुल है इसके पास, आपको किसी ने पकड़ के रखा है। अब अगर कोई आपको छुड़ाना चाह रहा है तो जिसने पकड़ के रखा उससे ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी या नहीं लगानी पड़ेगी, तभी तो आप छूट पाओगे किसी की जकड़ से। हंड्रेड परसेंट सेम वैसे ही आपका इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस ने पकड़ के रखा है। अब न्यूक्लियस के पुल से इलेक्ट्रॉन को बाहर खींचना है तो इलेक्ट्रॉन को एनर्जी देनी पड़ेगी। अगर इलेक्ट्रॉन को एनर्जी देनी पड़ेगी तो आप मेरे को एक बात बता दो बच्चों, कुछ ना कुछ मिनिमम तो इतनी देंगे तो ही वो न्यूक्लियस के पुल से बाहर आ पाएगा। सो वो जो मिनिमम एनर्जी है जो कि इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के पुल से बाहर निकाल दे, मेटल सरफेस तक ले आए, उस मिनिमम एनर्जी को वर्क फंक्शन कहा जाता है, फाई से बताते हैं। लेकिन मजे की बात, आपके <coughs> आपके सारे भ्रम तोड़ता हूं। मजे की बात भाई साहब, मजे की बात यह है कि जरूरी नहीं है वर्क फंक्शन बराबर एनर्जी दे दो तो भी इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाए। मजा आ गया सुन के। मैं प्रूफ कर दूंगा। आइंस्टीन की जो आइंस्टीन ने जो इक्वेशन दी है, photoelectric equation of Einstein, वो ये बताती है। मैं आपको फील करवा दूंगा, प्रूफ करवा दूंगा, आपको डायरेक्ट इक्वेशन लिखवा दी होगी, मैं सामने फील करवा कर बताऊंगा आपको कि देखो जरूरी नहीं है वर्क फंक्शन, क्या वर्क फंक्शन से ज्यादा एनर्जी भी दे दोगे तो जरूरी नहीं है कि इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा, जरूरी नहीं है। आपको यह बताया गया होगा, एनसीईआरटी में बताया गया होगा आपको, या बहुत सारे टीचर्स ने भी आपको बताया होगा।
कि अगर मिनिमम एनर्जी इतनी दे दी तो इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा। आइंस्टीन ने तो ये बोला ही नहीं था। जिन्होंने ये एक्सप्लेन किया उन्होंने ही नहीं बोला था कि मिनिमम एनर्जी देने पर इलेक्ट्रॉन बाहर हो जाएगा। तो बच्चों आपको गलत बताया गया है या नहीं बताया गया है, आप खुद बताइए। आधी जानकारी भयानक होती है, डेंजर होती है। आइए प्रूफ करता हूं। पहले बताइए आप, क्या आपको ये चीज पता थी? देखो यहां नोट लिखा हुआ है, if we supply energy greater than the work function then it is not necessary that electron will eject out. ऐसे ही लिखा है ना, मेरी लैंग्वेज है तो मेरे को याद ही रहता है, राइट, इतनी बार पढ़ाया हुआ है। It may और मे नॉट इजेक्ट, जरूरी नहीं है निकले। आओ मैं आपको सिखाता हूं, समझाता हूं और फील कराता हूं, लेकिन एक बार ये मेरे को कमेंट में बताइए, क्या आपको ये बताया गया है कि वर्क फंक्शन बराबर एनर्जी दे दो तो इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाता है? अगर हाँ तो yes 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 comment में आ जाना चाहिए, आ जाना चाहिए। और, और, और मैं अब आपको फील कराऊंगा कि वर्क फंक्शन क्या, वर्क फंक्शन से 3 गुना ज्यादा भी एनर्जी अगर मैंने दे दी ना तो भी जरूरी नहीं है कि इलेक्ट्रॉन बाहर आए। क्या बात कर दी सर आपने, ऐसा होता है, लेकिन आप बताएंगे नहीं तो मेरे को पता कैसे लगेगा। आप मेरे को ये बात बताइए पहले, अगर आप नहीं बताएंगे तो मेरे को कैसे पता लगेगा कि हाँ भाई आपको गलत बताया हुआ है या नहीं बताया हुआ है। आपके भ्रम तोड़ने ही तो जेई और नीट से मैं यहाँ पे पढ़ाने आया हूँ, सो दैट आपके मार्क्स कंफर्म हो जाएं। वही मार्क्स कंफर्म करवाने टर्म 2 का रिवीजन आप बोल दीजिए, वन शॉट बोल दीजिए, जो आपको बोलना है। मेरा काम तो आपको बच्चों 100% डिलीवर करना है, राइट। तो आइए, लेट्स से आपने एनर्जी दी, कुछ भी, कुछ उसके वर्क फंक्शन में चले, चलेगी, वर्क, वर्क फंक्शन में चलेगी, जिसको आप बोल रहे हो बच्चा पार्टी क्या पाई। अब एक बात बताओ, एक मेटल सरफेस के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन? साहब ये कैसा क्वेश्चन? हाँ तो अनगिनत इलेक्ट्रॉन होंगे, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे, एकदम बवाल होगा इलेक्ट्रॉन का, पूरा समंदर बना होगा इलेक्ट्रॉन का। हाँ साहब, बहुत सारे अरबों खरबों इलेक्ट्रॉन होंगे। तो एक बात बताओ, अगर एक इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहा है तो उसको आजू बाजू उसके न्यूक्लियस से तो आपने बाहर निकाल दिया, उसके आजू बाजू कितने इलेक्ट्रॉन? सर अनगिनत इलेक्ट्रॉन। यानी क्या वो कोलिजन करता हुआ बाहर आ रहा होगा या नहीं आ रहा होगा? हाँ या ना, कोलिजन करता हुआ बाहर आ रहा होगा। अगर कोलिजन करता हुआ बाहर आ रहा होगा तो एक बात बताओ, कोलिजन के दौरान वो कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस कर रहा होगा या नहीं कर रहा होगा? हाँ सर कर तो रहा होगा, सही बोल रहे हो आप तो।
मतलब कि सोचो इसको ऐसे इमेजिन करो, आप एक ग्राउंड में अकेले खड़े हुए हैं और दौड़ दिए तो बहुत अच्छे से दौड़ोगे, लेकिन उस ग्राउंड में खचाखच भीड़ भरी हुई है। अब आपसे बोलूं दौड़ो तो दौड़ तो लोगे, लेकिन क्या आजू बाजू टकरा रहे होंगे सब लोगों से या नहीं टकरा रहे होंगे? सोचो, टकरा रहे होंगे। और अगर टकरा रहे होंगे तो क्या आपकी एनर्जी लॉस हो रही होगी या नहीं हो रही होगी? एज सिंपल एज। हाँ सर, एनर्जी लॉस तो हो रही होगी, तो भाई कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस अकाउंट में लेना पड़ेगा। अब उसके बाद आपका इलेक्ट्रॉन, देखो आपने एनर्जी दी, वर्क फंक्शन की कुछ एनर्जी लगी, न्यूक्लियस के पुल से बाहर आया, कुछ एनर्जी लॉस कर दी। अब जो बची कुची उसकी एनर्जी है उससे वो इलेक्ट्रॉन की, उससे वो मेटल की सरफेस से पुचुक करके बाहर निकला, यानी कि कुछ ना कुछ स्पीड से निकला, यानी उसके पास मास है, तो क्या उसके पास कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी आएगी या नहीं आएगी? हाँ या ना? काइनेटिक एनर्जी आएगी या नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी साहब, हंड्रेड परसेंट आएगी। देखो मान लो तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का वर्क फंक्शन है, मान लो वर्क फंक्शन कितना, यानी न्यूक्लियस के पुल से बाहर लेकर आने के लिए उसको कितनी एनर्जी चाहिए? मैंने कहा तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी चाहिए। आपने प्रोवाइड करी दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट, कितनी दी? दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तीन गुना से भी ज्यादा। मैं आपको फील करवाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा, जरूरी नहीं है आपका इलेक्ट्रॉन बाहर निकले, जरूरी नहीं है। आइंस्टीन ने भी नहीं बताया था, आइंस्टीन की फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन तो कुछ और ही बोलती है। देखो देखो देखो, आओ फील करो। तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का वर्क फंक्शन, यानी न्यूक्लियस के पुल से बाहर आने के लिए उसको तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी चाहिए, राइट। आपने दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट दी। अब देखो मान लो कि उसने कोई कोलिजन नहीं किया, तो दस दी, तीन चले गई न्यूक्लियस से पुल, न्यूक्लियस के पुल से खींचने के लिए कितनी निकलेगी यहाँ पे? सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी निकलेगी या नहीं निकलेगी? हाँ या ना? बिल्कुल निकलेगी। मान लो आपने दस दी, तीन चलेगी वर्क फंक्शन में, तो दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी निकलेगी या नहीं निकलेगी? मान लो कोलिजन में दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट चले गया, ओहो यहां पे लिखता हूं ना, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट कोलिजन में चला गया, दस दी थी, तीन वर्क फंक्शन यानी न्यूक्लियस के पुल से बाहर खींचने में निकल गई, कोलिजन में दो चलेगी, बची कुची पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट की काइनेटिक एनर्जी लेके बाहर निकलेगा या नहीं निकलेगा? बिल्कुल निकलेगा। मान लो दस दी, तीन वर्क फंक्शन में चलेगी और यहाँ पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट चले गई, तो तीन और पांच आठ, दस दी थी, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से बाहर निकलेगा या नहीं निकलेगा? हाजी साहब निकलेगा। मान लो कोलिजन में छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट चले गई तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट से बाहर निकलेगा। सर छह कैसे चलेगी? अरे भाई ज्यादा लड़ता हुआ बाहर आ रहा है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन से कोलाइड करता हुआ बाहर आ रहा है, जितने ज्यादा कोलिजन होंगे उतना ज्यादा एनर्जी लॉस होगा। एनर्जी तो आपने 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की दे दी, न्यूक्लियस से पुल से बाहर निकालने में तीन लग गई, छह उसने लॉस कर दी यहां पर, छह उसने कहां पे लॉस कर दी, कोलिजन में लॉस कर दिया, यानी बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा लड़ता हुआ बाहर आया तो भी एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी लेके निकलेगा या नहीं निकलेगा? बिल्कुल, अभी तक तो निकल रहा था। मान लो 10 की एनर्जी दी, तीन उसमें चलेगी, इस बार आपकी सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी उसने लॉस कर दी कोलिजन अकेले, क्या वो कभी बाहर निकल पाएगा? इलेक्ट्रॉन विल नॉट, इलेक्ट्रॉन आपका इजेक्ट ही नहीं करेगा। लो जी साहब, आपने वर्क फंक्शन से ज्यादा एनर्जी दी लेकिन आपका इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकला। क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में? क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में, आप बताइए। अरे सर हमको तो ये बोला गया था कि वर्क फंक्शन बराबर एनर्जी आपने दे दी तो इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा। लो दे दी, तीन गुना ज्यादा दे दी, तीन गुना से भी ज्यादा दे दी, 3.33 टाइम्स दे दी, क्या आपका इलेक्ट्रॉन बाहर निकला? आपकी आंखों के सामने। कोलिजन को भी तो अकाउंट में लेना पड़ेगा ना, और कोई नहीं बता सकता कौन सा इलेक्ट्रॉन कितनी एनर्जी से निकल रहा है। स्वयं आइंस्टीन भी नहीं बता पाए थे कि कौन सा इलेक्ट्रॉन कितनी एनर्जी से निकल रहा होगा, क्योंकि अनगिनत इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहे होंगे, आप एक एक को पकड़ के थोड़ी ना नाप सकते हो। लेकिन आइंस्टीन ने जो बताया था वो तो सुन लो। आइंस्टीन ने जो फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन दी थी जिसके लिए उनको नोबेल प्राइज मिला था, वो क्या था, उसकी ब्यूटी क्या है उस इक्वेशन की, वो समझो, वो फील करो। उन्होंने बताया था और उन्होंने बोला था, साहब मैं आपको कौन सा इलेक्ट्रॉन कितनी एनर्जी से बाहर आ रहा है ये तो नहीं बता सकता, लेकिन जो मैक्सिमम एनर्जी से बाहर आ रहा है उसकी मैक्सिमम एनर्जी कितनी होगी वो बता सकता हूं। मतलब कि उन्होंने कहा काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी होगी जब आपके कोलिजन में कोई भी एनर्जी नहीं जाएगी, आपने एनर्जी दी, कुछ चले गई वर्क फंक्शन में, देखो आपने एनर्जी दी, कुछ चले गई वर्क फंक्शन में, बची कुची उसकी काइनेटिक एनर्जी में आ गई या नहीं आ गई, हाँ या ना। यानी जो मैक्सिमम एनर्जी से जो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा साहब वो इतनी होगी। This is the Einstein photoelectric equation. Feel आया हो तो एक बार कमेंट में बता देना।
आइंस्टीन photoelectric equation. इसी के लिए आइंस्टीन को बच्चों नोबेल प्राइज दिया हुआ था। फाई है बेटा work function, phi phi phi, E नहीं है। Electron volt is a unit of energy. जादू जादोन एस के जादोन, हेलो हेलो बच्चों, फील आया या नहीं आया फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन का, एक बार मेरे को जल्दी से कमेंट्स में बता दीजिए, आया या नहीं आया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। दीपांशु सोनी नहीं आया सर। बेटा क्या नहीं आया ये भी तो बताओ। नहीं मास्टर जी की पतलून दो ब्लांग छोटी कर दो, मास्टर जी को पकड़ो और पीछे खींच दो, मास्टर जी को पकड़ो पीछे खींच दो, मास्टर जी को पकड़ो पीछे खींच दो, कितनी बड़ी बात है तो दीपांशु सोनी। और नहीं आया तो क्वेश्चन भी पूछो कि साहब ये नहीं समझ आया बता दो, तो बता भी दे। चलो बताओ जल्दी से क्या दिक्कत आ रही है। हम्म, अब इससे इजी करके तो बेटा आपको क्वांटम मैकेनिक्स, ये जो मॉडर्न फिजिक्स है, ये कोई और तो नहीं बताएगा। बताओ एनर्जी को मैं एच एफ भी लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं? इसके अलग-अलग फॉर्म देख लीजिए। काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम जो आपकी बाहर आएगी वो कितनी होगी, एच एफ भी लिख सकता हूं। एनर्जी ऑफ वन फोटॉन है ना, मैंने क्या कहा, एक इलेक्ट्रॉन, कौन सा इलेक्ट्रॉन जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी लेके निकला है, उस मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए एक ही फोटॉन लगा होगा या नहीं लगा होगा, सोचो। पार्टिकल इफेक्ट, पार्टिकल इफेक्ट एक फोटॉन लगा होगा तो H F minus of phi लिख दूंगा या नहीं लिख दूंगा। अच्छा अगर ऐसा है तो बच्चों एफ को क्या लिख सकता हूं, सी बाय लैम्डा भी लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं, हाँ या ना, हाँ या ना। तो बच्चों ये डिफरेंट फॉर्म है आइंस्टीन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के, ये आपके बच्चा पार्टी डिफरेंट फॉर्म है आइंस्टीन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के। बताइए कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत जानदार। तो ये आपको ध्यान रखना है, आइंस्टीन ने सिर्फ इतना बताया था, मैं नहीं बता सकता कि कौन सा इलेक्ट्रॉन कितनी काइनेटिक एनर्जी से बाहर निकल रहा है, लेकिन मैं ये बता सकता हूं जो मैक्सिमम एनर्जी लेके निकलेगा उसकी मैक्सिमम एनर्जी कितनी होगी, बस ये बताया था। आइंस्टीन ने भी नहीं बता पाए थे कि निकलेगा या नहीं निकलेगा, लेकिन अगर निकला तो मैक्सिमम एनर्जी से कितना निकलेगा। अब बच्चों यहाँ पे कुछ टर्म्स होते हैं। पहला होता है आपका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होता है बच्चा party? The minimum frequency, of radiation which is just enough to liberate the electron. यानी कि सिंपल सी बात है, वर्क फंक्शन के करस्पॉन्डिंग जो फ्रीक्वेंसी रहती है उसको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। वर्क फंक्शन क्या होता है? Minimum energy required to liberate a electron, to eject a electron from a metal surface. अब वो आपको समझ आ गया है, इलेक्ट्रॉन निकलेगा नहीं निकलेगा ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन मिनिमम इतनी एनर्जी तो देना पड़ेगी। इससे कम दोगे तो हंड्रेड परसेंट नहीं निकलेगा, लेकिन इतनी या इससे ज्यादा दोगे तो हो सकता है निकल जाए, हो सकता है ना निकले। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो भाई आपको पता है E is equals to H F होता है, राइट बच्चा पार्टी? अगर E is equals to H F होता है, सो अगर आप energy equals to work function कर देंगे तो जो आपकी फ्रीक्वेंसी है वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के इक्वल हो जाएगी। यानी कि energy equals to work function दे देंगे तो आपकी क्या हो जाएगी बच्चों, frequency is equals to threshold frequency हो जाती है। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या हो जाएगा भाई, वर्क फंक्शन के करस्पॉन्डिंग जो वेवलेंथ है, यानी कि आपको पता है E is equals to H F by S C by lambda होता है। अगर एस सी बाय लैम्डा होता है तो एनर्जी वर्क फंक्शन के बराबर कर दोगे तो जो आपकी वेवलेंथ होगी वो क्या हो जाएगी बच्चा पार्टी, जो आपकी वेवलेंथ होगी वो क्या हो जाएगी, ये हो जाती है आपकी थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। मेन था वर्क फंक्शन सर समझाना। अब बच्चों अपन experimental study of photoelectric effect के ऊपर फाइनली आ गए। कितना टाइम लग गया, एक घंटा पांच मिनट। लेकिन अब देखना किस लेवल का आप लोगों को फील आने वाला है। बहुत प्यारा, बहुत अच्छा, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त आपको फील देने वाले हैं photoelectric effect का। हाँ तो चलिए चालू करते हैं। कहानी करता हूं लेक्चर की शुरुआत से चालू, जहां पर मैंने आपको बताया था energy is directly proportional to frequency, frequency is directly proportional to energy. उसके बाद मैंने बताया था अगर आपका सोर्स फिक्स्ड है तो फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड हो जाएगी, तो जो इंटेंसिटी है वो directly proportional to number of photon हो जाएगी, राइट। इतना मैंने आपको बता दिया था, समझा दिया था, फील करवा दिया था। उसके बाद अपन ने photoelectric effect देखा। photoelectric effect में अपन ने वर्क फंक्शन समझा, यानी कि किसी भी फोटो सेंसिटिव मटेरियल के ऊपर अगर एक सूटेबल फ्रीक्वेंसी के इंसिडेंट रेडिएशन करवाए जाते हैं या रेडिएशन इंसिडेंट करवाए जाते हैं तो आपके इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं, उन इलेक्ट्रॉन को फोटो इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। और मैक्सिमम से मैक्सिमम एनर्जी से जो इलेक्ट्रॉन निकल सकता है वो ई माइनस फाइव की एनर्जी से निकल सकता है, और जरूरी नहीं है निकले या ना निकले, लेकिन मैक्सिमम एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन और अलग-अलग एनर्जी से भी निकल सकते हैं। हो सकता है कि कोई इलेक्ट्रॉन इससे निकले, हो सकता है कोई इससे निकले, कोई हो सकता है, आपको नहीं पता वो अपनी जिंदगी में कितनी लड़ाई करके आ रहा है अंदर से, आप नहीं बता सकते। आइए आप चलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक।
इफेक्ट के ऊपर। अभी थोड़ी देर के लिए आप क्या करिए, यहां से ये कनेक्शन हटा दीजिए। अभी इमेजिन करिए कि ये नहीं है, ये एक बच्चों आपका क्या है, फोटो मेटल है, फोटो मेटल है। फोटो मेटल क्या होता है? फोटो मेटल वो मेटल होता है बच्चों जिससे आपका इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा होता है। बच्चों ये है आपकी कैथोड बोल दो, या इसको आप इमीटर भी कह सकते हैं। बढ़िया फील आएगी, बस देखते रहिए। बच्चों ये वाली प्लेट आपकी एनोड बोल दो, या इसको आप कलेक्टर भी कहेंगे। कब कहेंगे मैं बता रहा हूं, कलेक्टर भी कहेंगे। अभी बैटरी नहीं जुड़ी हुई है, यहां से बिल्कुल भी नहीं जुड़ी हुई है। आपने एक सूटेबल फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी की लाइट यहां से गिराई, ये क्या है आपके फिक्स्ड है। इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी अभी फिक्स करके समझा रहा हूं, उसके बाद दोनों धीरे धीरे वेरी करके भी समझाऊंगा, लेकिन पहले बेसिक तो समझे। अगर बच्चा पार्टी ऐसा है तो एक बात बताओ, जैसे ही ये लाइट इसके ऊपर गिरेगी यहां से क्या ये इलेक्ट्रॉन निकलना चालू होंगे? अगर इलेक्ट्रॉन निकलना चालू होंगे तो बच्चों ये इलेक्ट्रॉन यहां पर ही रहेंगे। ये आपका क्या है, एक ग्लास ट्यूब है। अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रहने वाले हैं तो एक बात बताओ, हो सकता है कुछ इलेक्ट्रॉन यहाँ तक पहुंच जाए, हो सकता है, हो सकता है, अभी नहीं पहुंच रहे, हो सकता है कुछ इलेक्ट्रॉन यहाँ तक पहुंच जाए, हो सकता है कुछ यहाँ रुक जाए, हो सकता है कुछ यहीं गिर जाए। क्यों? क्योंकि हर एक इलेक्ट्रॉन अलग अलग काइनेटिक एनर्जी से आ रहा है बाहर निकलते हुए, तो कुछ जो ज़्यादा एनर्जी से आ रहा है वो दूर तक चलेगा, कुछ उसके पहले गिरेगा, कुछ उसके पहले, कुछ उसके पहले, कुछ कुछ निकलेगा ही नहीं, कोई यहीं टपक जाएगा नीचे। तो बच्चों यहाँ पर धीरे धीरे इलेक्ट्रॉन जमता जाएगा, जमता जाएगा, जमता जाएगा, आपका इलेक्ट्रॉन क्लाउड, आपका इलेक्ट्रॉन क्लाउड बन जाएगा या नहीं बन जाएगा? हाँ या ना? हाँ सर ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड बन गया। अब एक बात बताओ, यहां पर भी इलेक्ट्रॉन, यहां पर भी इलेक्ट्रॉन, यहां पर भी, इस पूरे में पूरे में इलेक्ट्रॉन क्लाउड बन गया। अगर इलेक्ट्रॉन क्लाउड बन गया तो एक बात बताओ, बहुत छोटी सी, जो यहां से इलेक्ट्रॉन निकल रहा होगा ये उसको रिपेल कर रहे होंगे या नहीं कर रहे होंगे? लाइट आ रही है यहाँ से, यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, ये पूरे में इलेक्ट्रॉन है, like charges repel each other. तो बच्चा पार्टी आप मेरे को बताओ, ये नेगेटिव चार्जेस यहाँ से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन को बोल रहे होंगे नहीं नहीं भाई यहाँ भीड़ बहुत ज्यादा है, तू उधर ही रहे, यहाँ तो मतलब फंस जाएगा। हाँ या ना? बोलेंगे। इलेक्ट्रॉन क्लाउड आपका बन गया। अब आती है बैटरी।
आपने क्या किया, आपने क्या किया, एक बैटरी कनेक्ट करी। बैटरी कनेक्ट करने पर बच्चा पॉजिटिव टर्मिनल लगाया आपने यहाँ पे। अब इसको कलेक्टर क्यों बोला और इसको इमीटर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, इमिट हो रहे हैं। इसको कलेक्टर क्यों बोला, आप सुनिए। अब आती है बैटरी पिक्चर के अंदर। आपने बच्चा पार्टी क्या किया, यहाँ से लगाई बैटरी। जैसे ही बैटरी लगाई तो क्या यहाँ पे एक पॉजिटिव पोटेंशियल जनरेट होगा या नहीं होगा? हाँ या ना? अब जैसे ये पॉजिटिव पोटेंशियल जनरेट होगा, एक बात बताओ आप मेरे को, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा और इधर भेजता जाएगा और बैटरी इसको पंप कर देगी या नहीं कर देगी? हाँ सर कर देगी। एक बात बताओ छोटी सी, आपने थोड़ा सा पॉजिटिव पोटेंशियल यहाँ पर अगर जनरेट किया तो थोड़े इलेक्ट्रॉन आए, आपने और ज्यादा पॉजिटिव पोटेंशियल जनरेट किया, बैटरी की पावर बढ़ाई और ज्यादा इलेक्ट्रॉन आए। आपने बच्चों और ज्यादा पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन जनरेट किया और तेजी से ये इलेक्ट्रॉन को खींचने लगा, खींचने लगा, खींचने लगा। एक बात बताओ, जैसे जैसे पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ा रहे हो, करंट बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है? सर कैसे बढ़ रहा है? बेटा एक बात बताओ, यहां से जाने वाले इलेक्ट्रॉन बढ़ते जा रहे हैं बिकॉज ये जो पॉजिटिव पोटेंशियल है इन इलेक्ट्रॉन को और तेजी से खींचता जा रहा है, खींचता जा रहा है, खींचता जा रहा है। हाँ या ना? हाँ सर खींचता जा रहा है। अगर खींचता जा रहा है तो बेटा एक बात बताओ, ये खींच रहा है, खींच रहा है, आपने और ज्यादा पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ा दिया, ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड पूरा का पूरा ब्रेक हो गया। अब एक बात बताओ, यहां से जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो सीधे यहां आ रहे होंगे या नहीं आ रहे होंगे? इलेक्ट्रॉन क्लाउड ब्रेक होने के बाद, यानी कि, यानी कि मैं आपको बता देता हूं, जैसे जैसे आपने पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ाया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़े, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़े तो करंट बढ़ा या नहीं बढ़ा? हाँ या ना? हाँ सर बढ़ा। जैसे जैसे धीरे धीरे ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड ब्रेक होता गया, यानी after breaking the electron cloud क्या होगा? समझो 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 क्या होगा बच्चा पार्टी। यहां पर, यहां पर जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो यहां तक पहुंच पाएंगे। लेकिन एक बात बताओ, इलेक्ट्रॉन क्लाउड चला गया, अब जितने इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उतने ही दूसरे पॉजिटिव पोटेंशियल पे पहुंच पाएंगे, जितने निकल रहे हैं उतने ही पहुंच रहे हैं, जितने निकल रहे हैं उतने ही पहुंच रहे हैं। एक बात बताओ बहुत छोटी सी, जब तक आपने <laughs> इंटेंसिटी फिक्स कर रखी है तो क्या आपके नंबर ऑफ फोटॉन फिक्स्ड हैं? और नंबर ऑफ फोटॉन अगर फिक्स्ड है बच्चा पार्टी, तो एक फोटॉन मान के चलिए अगर एक इलेक्ट्रॉन को निकाल रहा है तो यहाँ से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो निकलने वाले वो फिक्स हैं। अब आप कितना भी पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ा दो, कितना भी पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ा दो, यहाँ से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन फिक्स हैं तो यहाँ पर पहुँचने वाले इलेक्ट्रॉन भी फिक्स होंगे या नहीं होंगे? पहले जो इलेक्ट्रॉन बड़े थे वो तो ये जो बीच में फंसे हुए इलेक्ट्रॉन थे उनको खींचा, और उनको खींचा तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़े, यानी आपका करंट बढ़ा। लेकिन बच्चों जब ये पूरा सफाई हो गई बीच की, तो यहाँ से जितने निकल रहे हैं इलेक्ट्रॉन वही इतने पहुँच पा रहे हैं। मान लो आपके नंबर ऑफ फोटोन यहाँ से 100 हैं और वो 100 इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे 100 इलेक्ट्रॉन पहुँचेंगे या नहीं पहुँचेंगे? यानी आपके number of electron reaching to the positive potential constant हो गए, और अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कांस्टेंट हो गए तो बस एक बात बताओ, करंट कांस्टेंट हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? कितना भी बढ़ा दो, कितना भी पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ा दो, आपका करंट कांस्टेंट होगा या नहीं होगा? हाँ या ना? आपका करंट कांस्टेंट हो जाएगा। क्यों? Since N is constant, N constant है, करंट कांस्टेंट हो जाएगा। ऐसा करंट जो कि कांस्टेंट हो गया और फर्दर पॉजिटिव पोटेंशियल के बढ़ाने पर नहीं बढ़ रहा है, ऐसे करंट को कहा जाता है क्या? क्या कहा जाता है? सैचुरेशन करंट। क्या कहा जाता है? सैचुरेशन करंट कहा जाता है। बताइए समझ आया? यानी अब इसके बाद करंट नहीं बढ़ पाएगा, अब इसके बाद करंट नहीं बढ़ पाएगा। क्यों? क्योंकि आपने फिक्स्ड इंटेंसिटी फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी की लाइट फेंकी है, यानी इसकी एनर्जी, अभी ये फ्रीक्वेंसी का जो एनर्जी वाला पार्ट है वो आगे समझाऊँगा, क्योंकि फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो ज्यादा तेजी से इलेक्ट्रॉन यहाँ आएगा। उसकी बातें अभी अपन करते हैं। लेकिन एक बात बताओ बच्चों, फिर से जल्दी से समझाता हूँ, जल्दी से आपको फिर से समझाता हूँ। एकदम सही सुमित, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, शुरू से लेके आखिरी तक टिका है बेटा। टॉप करना, अलग से तेरी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करवाऊँगा यहीं पर। नंबर लिया, बढ़िया। तो भाई साहब जल्दी से पूरी पिक्चर फिर से सुन लीजिए, क्या हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पे हो रहा है, पहले तो आपने बैटरी कनेक्ट नहीं की थी, यहाँ से लाइट गिराना चालू करी तो आपके इलेक्ट्रॉन आए, इलेक्ट्रॉन आए, बीच में जमते गए, जमते गए, जमते गए, इलेक्ट्रॉन क्लाउड निकाला। उसके बाद यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकल निकल रहे थे उनको रिपेल किया, उनको यहीं पे रोका। लेकिन फिर आपने क्या किया, सफाई करना चालू करी, यहाँ पे बैटरी लगाई। जैसे ही बैटरी लगाई, यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल था, पॉजिटिव टर्मिनल था, पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ाया तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर खिंचाना चालू हुए। आपने और ज़्यादा पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ाया तो बच्चों यहाँ से इलेक्ट्रॉन और तेजी से आना चालू हुए। आपने और पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ाया, पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन क्लाउड का क्या हो गया बच्चों, सफाया हो गया। और जैसे ही आपके इलेक्ट्रॉन क्लाउड का सफाया हो गया तो क्या हुआ यहाँ पे बच्चों, यहाँ से जो निकलने वाले इलेक्ट्रॉन थे वो सीधे सीधे एनोड तक आ गए, कलेक्ट होते गए, कलेक्ट होते गए, डायरेक्ट आते गए। यहाँ से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन कांस्टेंट है बिकॉज आपकी इंटेंसिटी कांस्टेंट है, इंटेंसिटी कांस्टेंट है यानी कि आपका नंबर ऑफ फोटोन कांस्टेंट है, नंबर ऑफ फोटोन कांस्टेंट है तो इलेक्ट्रॉन भी निकलने वाले कांस्टेंट होंगे बिकॉज लाइट यहाँ पर as a particle nature show हो रही है। तो बच्चों जितने इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकले उतने ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पहुंचे। अब आप फर्दर कितना, कितना भी पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ा दो आपका करंट नहीं बढ़ने वाला because number of electron reaching to the collector that is anode plate is constant, यानी कि आपका करंट कांस्टेंट हो गया। और अगर करंट कांस्टेंट हो गया तो इसी को मैं क्या बोलूंगा, सैचुरेशन करंट बोलूंगा। मजा आया? रफ्तार मजा आया या नहीं आया बताइए, मजा आया? यही था बच्चों आपका photoelectric effect. आओ अब यहाँ पे कुछ टर्म्स होते हैं, एक होता है स्टॉपिंग पोटेंशियल, उसकी भी अपनी फील है, वो भी समझना जरूरी है। भाई साहब स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, देखो मैं आपको समझाता हूं। स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, एनोड का वो नेगेटिव पोटेंशियल जिस पर फोटो करंट जीरो हो जाए। क्या बोला सर आपने, लिख लो, समझाऊंगा, फील भी दूंगा। स्टॉपिंग पोटेंशियल, स्टॉपिंग पोटेंशियल मैंने क्या बोला, एनोड का, एनोड का वो नेगेटिव पोटेंशियल जिस पर करंट जीरो हो जाए। क्या होता है सर? डेफिनेशन तो लिख दी आपने हिंदी में, पढ़ के थोड़ा थोड़ा समझ में भी आया, लेकिन सर होता क्या है, लेकिन सर होता क्या है, आइए मैं आपको बताता हूं। अगर आपने यहां पर बच्चों नेगेटिव पोटेंशियल लगाना चालू किया है ना, अगर बच्चा पार्टी आपने यहाँ पे नेगेटिव पोटेंशियल कैसे लगाएंगे बेटा, इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दो, चेंज ही तो करना है, तो ये वाला पॉजिटिव हो जाएगा और ये वाला नेगेटिव हो जाएगा, हाँ या ना। आपने बैटरी टर्मिनल चेंज कर दिए, तो बच्चों जैसे ही आपने यहाँ पे नेगेटिव पोटेंशियल लगाया, एक बात बताओ, जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ रहे थे, दौड़ रहे थे, दौड़ रहे थे, इसकी तरफ दौड़ रहे थे, है ना, ये रिपल्शन फील करना चालू करेंगे या नहीं करेंगे? हाँ या ना? हाँ सर करेंगे। मैंने कहा आपने थोड़ा सा नेगेटिव पोटेंशियल लगाया, कैसा? थोड़ा सा। अगर आपने थोड़ा सा नेगेटिव पोटेंशियल लगाया तो बच्चों कुछ इलेक्ट्रॉन यहाँ तक नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि जो धीरे चल रहे होंगे। अब आपको एक चीज यहाँ पर ध्यान रखनी है, क्या? कि हर इलेक्ट्रॉन अलग-अलग काइनेटिक एनर्जी से चल रहा है, और सबसे मैक्सिमम वाला इलेक्ट्रॉन काइनेटिक एनर्जी, जितनी काइनेटिक एनर्जी से चल रहा है उसको आप आइंस्टीन photoelectric equation से दे सकते हैं, राइट। तो अगर ऐसा है तो एक बात बताओ, आपने थोड़ा सा नेगेटिव पोटेंशियल दिया और कुछ इलेक्ट्रॉन रुक गए, आपने थोड़ा और नेगेटिव पोटेंशियल दिया, कुछ इलेक्ट्रॉन रुक गए। एक बात बताओ, कोई ना कोई इलेक्ट्रॉन तो होगा जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी से चल रहा होगा। क्यों? क्योंकि बच्चों इसका आई और एफ कांस्टेंट है। अब एक बात बताओ, फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट तो एनर्जी कांस्टेंट, यानी कि बच्चों फ्रीक्वेंसी को एनर्जी की तरह, एनर्जी को फ्रीक्वेंसी की तरह देखना है। मैंने आपको चीख चीख के बताया था। अब आप मेरे को एक बात बताइए, अगर इसकी फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है तो इसके न, इसका क्या हो जाएगा, एनर्जी कांस्टेंट है, यानी कि जो मैक्सिमम एनर्जी से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा होगा वो भी कांस्टेंट होगी। मतलब क्या सर, यहां देखो, इधर देखो, आपने एनर्जी कांस्टेंट करके रखी थी तो जो मैक्सिमम एनर्जी निकलेंगे तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन, लेकिन उसमें बच्चों मैक्सिमम एनर्जी से जो निकल रहा होगा उसको रोक दिया तो क्या इससे ज्यादा एनर्जी से कुछ और इलेक्ट्रॉन निकल रहा होगा क्या? नहीं सर। अगर आपने मैक्सिमम एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन को रोकना है तो और ज्यादा पोटेंशियल बढ़ाना पड़ेगा। वो नेगेटिव पोटेंशियल जिसपे मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन भी यहां तक ना पहुंच पाए, तो क्या कोई current in the circuit flow होगा क्या? बताओ, सोचो सोचो सोचो। जो सबसे तेज चलते हुए आ रहा था आपने उसको ही रोक दिया, और अगर आपने उसको रोक दिया तो बेटा एक बात बताओ, क्या कोई इलेक्ट्रॉन एनोड तक पहुंच पाएगा? एनोड तक पहुंच पाएगा? नहीं सर, नहीं पहुंच। और अगर कोई इलेक्ट्रॉन एनोड तक पहुंचा ही नहीं तो क्या सर्किट के अंदर करंट फ्लो होगा? नहीं। तो वो नेगेटिव पोटेंशियल जिस पर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन भी रुक जाए, एनोड का वो नेगेटिव पोटेंशियल जिस पर करंट जीरो हो जाए, इसका मतलब कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन भी रुक जाए, मैक्सिमम, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन भी रुक जाए, उस एनोड के नेगेटिव पोटेंशियल को स्टॉपिंग पोटेंशियल का नाम दिया जाता है, because some of the photoelectron have sufficient kinetic energy. बहुत बढ़िया, समझ आया, फील आया क्या होता है आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल? जल्दी बताइए, फील आया या नहीं आया? क्या होता है आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल? फील आना बहुत जरूरी है मेरे भाई, नहीं दिक्कत में फंस जाई। हाँ, हम्म बहुत बढ़िया। Sir can be call it cutting potential? Obviously एक ही बात है, स्टॉपिंग पोटेंशियल या कटिंग पोटेंशियल बोल दो, एक ही चीज है साक्षी, एक ही चीज है बच्चा, राइट। चलिए आइए कुछ ग्राफ ग्राफ समझते हैं जो आपको कभी समझ नहीं आए। मैं बोल रहा हूं अगर आपने ये photoelectric effect का पूरा वीडियो शुरू से लेके आखिरी तक अगर देख लिया ना तो बेटा कोई आपके नंबर नहीं काट सकता इस दुनिया में, इस बात का आपने ध्यान रखना। क्या बोल रहे हैं बच्चों? Effect of intensity of light on photo current. Effect of intensity of light, intensity को किसके जैसे देखना है? नंबर ऑफ फोटोन की तरह देखना है या नहीं देखना है? मैंने क्या कहा था, याद कर लो। इंटेंसिटी को नंबर ऑफ फोटोन की तरह देखो तो मजा आएगा photoelectric effect समझने में। समझा दिया था, आगे बेसिक बना दिए थे एक घंटे में। क्या बोल रहे हैं? Keeping frequency of incident fix. आप क्या कर रहे हो? फ्रीक्वेंसी फिक्स रख रहे हो और पोटेंशियल भी आपने क्या रखा बच्चों? फिक्स रखा। अब एक बात बताओ, आपको पता है अगर आपका, अगर आपकी फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड है तो intensity directly proportional to number of photon हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? यानी कि एक बात बताओ, ज्यादा नंबर ऑफ फोटोन पहुंच रहे हैं तो ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आएंगे या नहीं आएंगे? इंटेंसिटी बढ़ाओगे नंबर ऑफ फोटोन बढ़ेगा। पार्टिकल नेचर है तो एक फोटोन एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल रहा है, जितने ज्यादा नंबर ऑफ फोटोन होंगे उतने ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। तो आप बेटा एक बात बताइए मेरे को यहाँ पर कि नंबर ऑफ फोटोन बढ़े तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएंगे, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ गए तो क्या करंट बढ़ जाएगा या नहीं बढ़ जाएगा? हाँ या ना? इसी के लिए बच्चों, इसी के लिए इलेक्ट्रॉन फ्लक्स भी नाम दिया जाता है, इलेक्ट्रॉन फ्लक्स भी इसको कहा जाता है। और फोटोन बढ़ा रहे हो तो फोटोन फ्लक्स भी बढ़ाया, फोटोन फ्लक्स भी कहा जाता है। ठीक है, तो एक बात बताओ, आपका फोटो करंट इंक्रीज हुआ या नहीं हुआ? तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, अगर I is directly proportional to N है, इंटेंसिटी बढ़ाएंगे तो नंबर ऑफ फोटोन बढ़ेंगे, तो जो आपका फोटो करंट है बच्चा party, I is directly proportional to N, keeping frequency fixed, ये बात ध्यान रखनी है, frequency fixed, keeping frequency fixed, तो आपका ये ग्राफ बनने वाला है। जितना ज्यादा इंटेंसिटी उतने ज्यादा नंबर, जितने ज्यादा नंबर उतने ज्यादा आपके क्या हो जाएंगे, करंट हो जाएगा। राइट, समझ आया? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत जानदार। नेक्स्ट एंड वेरी इंपॉर्टेंट, अभी तक आपको जितनी भी थ्योरी समझाई सारी की सारी इस स्लाइड में बच्चा पार्टी लिखी हुई है।
अरे यार ये एक पॉइंट फिर नीचे रह गया, मैंने सेट किया, चलो कोई बात नहीं, मैं समझाता हूँ आपको। ये आपको एज इट इज बच्चों पीडीएफ मिल जाएगी, you don't have to worry about it. एक एक पॉइंट खुद से लिखा हुआ है तो आपको लोड भी नहीं लेना है। लीनियरली इंक्रीजिंग, बहुत अच्छे सुमित। अब देखो बच्चों ये सारी चीजें लिखी है, सैचुरेशन करंट क्या होता है, ये सब, स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, stopping potential is measure of maximum kinetic energy of emitted electron, ये भी मैंने आपको बता दिया। देखो मैंने क्या बताया था, स्टॉपिंग पोटेंशियल मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को मेजर करेगा या नहीं करेगा। जितना ज़्यादा स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा उतनी ज़्यादा मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन होगा या नहीं होगा, यानी उसको रोकने के लिए उतना ज़्यादा स्टॉपिंग पोटेंशियल लग रहा होगा। तो क्या मेरा बोलना ये सही है कि stopping potential is measure of maximum kinetic energy of emitted electron, है ना। तो बच्चा पार्टी वही यहाँ पर लिखा हुआ है। Saturation current increases as intensity increases, ये भी मैंने आपको बता दिया है बच्चों। ये वाला for a given frequency stopping potential is independent of intensity, ये आपको समझाना बाकी है। आइए, फॉर अ, क्या बोला उसने, फॉर अ गिवन फ्रीक्वेंसी, समझाना क्या बाकी है, समझा तो दिया है लेकिन फिर भी बता देता हूं बच्चों। अगर आपकी फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड है तो एक बात बताओ, आपकी एनर्जी फिक्स होगी या नहीं होगी, हाँ या ना? सोचो, अगर आपकी फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड है तो आपकी बच्चा पार्टी एनर्जी भी क्या हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। और अगर एनर्जी फिक्स हो गई तो एक बात बताओ, इंटेंसिटी कितना भी बढ़ा लो करंट तो बढ़ जाएगा, लेकिन एक बात बताओ मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी क्या, हाँ या ना? मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम एनर्जी जो फोटोन दे सकता था इलेक्ट्रॉन को वो तो आपने फिक्स कर दी। अब एक बात बताओ, फ्रीक्वेंसी को फिक्स्ड रखो, इंटेंसिटी कितनी भी बढ़ाते जाओ, नंबर ऑफ फोटोन बढ़ाते जाओ, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाएंगे, करंट बढ़ता जाएगा, लेकिन जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी से आपका इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा था क्या वो चेंज होगा क्या? नहीं सर, वो चेंज नहीं होगा, बिकॉज मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी तो चेंज ही नहीं होगी, क्योंकि maximum energy of a photon आपने फिक्स करके रखी है। तो एक बात बताओ, अगर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं होगी तो क्या स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज होगा? नहीं sir, stopping potential is a measure of maximum kinetic energy, और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं हो रही है तो क्या स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज होगा? नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा।
हंड्रेड परसेंट क्रिस्टल क्लियर है या नहीं है? साक्षी, सुमित, बता दीजिए एक बार मेरे को। यानी कि फ्रीक्वेंसी, देखो फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो करंट तो बढ़ेगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो करंट तो बढ़ेगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो करंट तो बढ़ेगा, लेकिन एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये कम है, ये ज्यादा है, ये उससे ज्यादा है, क्यों? क्योंकि सॉरी मैंने फ्रीक्वेंसी बोल दिया, माय मिस्टेक, इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो करंट तो बढ़ेगा, मैं फ्रीक्वेंसी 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 बोल दिया। इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो करंट तो बढ़ेगा, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहेगा तीनों का या नहीं रहेगा जब तक आपने फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड रखी है, हाँ या ना? इंटेंसिटी बढ़ाते जाओ, नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ते जाएंगे, नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ रहे हैं तो नंबर ऑफ इमिटेड इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाएंगे, लेकिन जो इमिटेड इलेक्ट्रॉन में मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी फिक्स रहेगी, और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी फिक्स है तो स्टॉपिंग पोटेंशियल फिक्स रहेगा। इंटेंसिटी कितनी भी बढ़ा दो स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज नहीं होगा, क्योंकि stopping potential is maximum of, is measure of maximum kinetic energy and maximum kinetic energy depends upon the energy of incident. और समझना है, चलो थोड़ा सा वापस उन दिनों में चलते हैं, वापस उन दिनों में चलते हैं। आपने एनर्जी फिक्स कर दी है दस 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 दस, तो एक बात बताओ मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी भी फिक्स हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? पूरा सार है यहाँ, एक एक चीज है यहाँ पे। अभी भी आप अगर शेयर नहीं कर रहे हो ना बेटा अपने दोस्तों के बीच में इस चीज को, तो वैसे तो आपका <laughs> फायदा ही हो रहा है क्योंकि उनको ये चीज़ नहीं पता लगेगी, लेकिन it is not a good friendship, है ना। ठीक है, कंपटीशन जरूरी है, लेकिन आप मेरे को बताओ ना, ऐसी फ्रेंडशिप किस काम की बच्चों की? आपका दोस्त फेल हो जाए और आप पास हो जाओ, बताओ। अगर किसी दिमाग वाले टीचर ने पेपर बना दिया तो फंसा देगा आपको। इसलिए एक एक पॉइंट यहाँ पे जानना बहुत जरूरी है। हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है भाई? तो ये मैंने आपको समझा ही दिया है। अब अच्छा ये देखो क्या बोल रहे हैं, effect of frequency of incident radiation on stopping potential. अब इंसिडेंट रेडिएशन में बच्चों अपन क्या करने वाले हैं, इंटेंसिटी को कांस्टेंट करने वाले हैं और फ्रीक्वेंसी चेंज करने वाले हैं। मैंने क्या कहा, इंटेंसिटी को कांस्टेंट करेंगे, फ्रीक्वेंसी को चेंज करेंगे। देखो इस क्या लिखा, when the incident of incident, when the intensity of incident light is kept constant, intensity को कांस्टेंट रखा और फ्रीक्वेंसी को बढ़ाया। अब एक बात बताओ, बहुत छोटी सी, अगर आपकी इंटेंसिटी कांस्टेंट है तो एक बात बताओ, नंबर ऑफ फोटोन भी कांस्टेंट हो जाएंगे। लेकिन अगर आपने फ्रीक्वेंसी को बढ़ाया तो एक बात बताओ, आपकी एनर्जी बढ़ जाएगी। एनर्जी बढ़ गई तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई तो बच्चों एक बात बताओ, आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? हाँ सर बढ़ेगा। लेकिन क्या सैचुरेशन करंट बढ़ेगा? सर सैचुरेशन करंट तो वो करंट होता है जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पहुंच रहे होते हैं उससे ज्यादा नहीं पहुंच पाए। एक बात बताओ, आपने इंटेंसिटी को फिक्स कर दिया, यानी कि आपने नंबर ऑफ फोटोन को फिक्स कर दिया, और नंबर ऑफ फोटोन को फिक्स कर दिया, इसका एक ही मतलब हुआ कि जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उनको भी फिक्स कर दिया। अब आप स्टॉप, आप पॉजिटिव पोटेंशियल कितना भी बढ़ा दो, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो बच्चों इमीटर प्लेट से कलेक्टर प्लेट तक कांस्टेंट ही पहुंचने वाले हैं, क्योंकि आपकी इंटेंसिटी कांस्टेंट, और इंटेंसिटी कांस्टेंट हो गई यानी number of electron reaching the collector plate constant हो गए, तो भले ही आप फ्रीक्वेंसी चेंज करो, number of electron reaching the collector plate अगर कांस्टेंट है तो सैचुरेशन करंट आपका कांस्टेंट होगा या नहीं होगा, ये बताइए मेरे को, कांस्टेंट होगा या नहीं होगा? आराम से, आराम से झेल लीजिए, आराम से झेल लीजिए, मेरे को कोई जल्दी नहीं है, मेरे को कोई भी जल्दी नहीं है। यानी कि सबसे ज्यादा स्टॉपिंग पोटेंशियल ये वाला हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी वाले को रोकने के लिए यही स्टॉपिंग पोटेंशियल लग रहा है, यानी इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा हुई या नहीं हुई? हाँ या ना? हुई या नहीं हुई? बिल्कुल हुई साहब, बिल्कुल हुई। और समझना है, थोड़ा सा डेप्थ में लेकर जाऊं, गहराइयों में लेकर जाऊं, कॉन्सेप्ट को गहराइयों में लेकर जाऊं। चलो, फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहे हैं, यानी कि बच्चों हम्म, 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 यहां से देखो, आपको पता है नेट वर्क डन को आप क्या लिख सकते हो, बताइए। नेट वर्क डन को बच्चों आप change in kinetic energy according to work energy theorem लिख सकते हो या नहीं लिख सकते हो? हाँ या ना? हाँ जी सर लिख सकते हैं। नेट वर्क डन आपका <clears throat> नेट वर्क डन बच्चा पार्टी कितना हुआ बताइए? नेट वर्क डन आपका Q into potential difference V लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं? Q into stopping potential Vs is equals to change in kinetic energy is equals to, क्या ये काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम वाला लिख दूंगा या नहीं लिख दूंगा? हाँ या ना? स्टॉपिंग पोटेंशियल के अगेंस्ट मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आ रही है, जितना ज्यादा स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा उतनी ज्यादा मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आएगी या नहीं आएगी? अब इससे ज्यादा गहराइयों में, इससे ज्यादा डेप्थ में तो photoelectric effect आप खुद भी पढ़ लेना, जेम्स्की उठा के, Zemsky university physics by Zemsky, one of my favourite book, तीन चार मेरी बहुत फेवरेट बुक है, ग्रिफिथ इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की ग्रिफिथ होती है, यूनिवर्सिटी फिजिक्स बाय जेम्सकी, रेजनिक हेलिडे, एससीवी और बीएम शर्मा। पांच बुक एक टीचर के लिए इनफ है। और बच्चों पांचों बुक पढ़कर, पांचों बुक में जो अलग-अलग तरीके से बताया गया है, समझाया गया है, उनमें से जो हर एक पॉइंट बेस्ट तरीका है वो आप लोगों के सामने निचोड़ दिया है मैंने लाके। और अभी भी अगर दिक्कत आ रही है तो मैं फिर बोलूंगा, एक बार और देखो पूरे के पूरे वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक, भले ही टू एक्स में देख लेना, लेकिन देखना तब जाके आपको समझ आएगा कि एक्चुअल में photoelectric effect क्या है। अदरवाइज रटते रह जाओगे। शुरू से लेके आखिरी तक मैंने एक भी फॉर्मूला रटने को नहीं बोला, अगर आपको याद हो तो। Not a single formula is been told you to you कि भाई ये सब ये याद कर लीजिए। तो अगर मैं फ्रीक्वेंसी को वेरी करता हूं और इंटेंसिटी कांस्टेंट रखता हूं तो सैचुरेशन करंट आपका कांस्टेंट रहेगा, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल वेरी कर जाएगा, बिकॉज, बिकॉज, बिकॉज आपका stopping potential is measure of maximum kinetic energy. तो जितना ज़्यादा स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा उतना ज़्यादा उसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आएगी, आएगी। ये हमने यहाँ पे बता भी दिया है। बताइए भाई क्या कहना है आपका अभी तक के लेक्चर को लेकर, थोड़ा सा रिव्यू वगैरह देंगे तो मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा फ्रिक्वेंटली आके यहाँ पे लेक्चर लूँ। आप लोगों को जो भी स्कूल में पढ़ना है बस एक बार अगर आप कमेंट में डाल देंगे, कमेंट में बता देंगे कि सर नेक्स्ट टॉपिक ये उठा लो तो वो पढ़ा दूंगा, नेक्स्ट टॉपिक ये उठा लो सर वो पढ़ा दूंगा, नेक्स्ट टॉपिक ये उठा लो सर वो पढ़ा दूंगा, तो आपको लोड नहीं लेना है उन सब बातों का, राइट। चलिए इफेक्ट ऑफ फोटोमेटल, अब थोड़ा सा समझ लीजिए यहाँ पे फोटोमेटल। अगर अब मैं फोटोमेटल चेंज करूं तो क्या होगा भाई साहब, फोटोमेटल अगर चेंज करूं तो क्या होगा? एक बात बताओ बच्चों, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आपकी क्या आ रही थी? सर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी मेरी आ रही थी E minus of work function. तो एक बात बताओ, यहाँ से आपकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ई को मैं क्या लिख सकता हूँ, एच एफ लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ? हाँ या ना, H F minus of phi लिख सकता हूँ। तो अगर बच्चों बहुत अच्छे से देखना, इसको मैं कंपेयर करने जा रहा हूँ, इसको मैं कंपेयर करने जा रहा हूँ y is equals to m x plus of c से, y is equals to m x plus of c से। क्या ये इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन है या नहीं है? हाँ जी sir, equation of straight line है। एक बात बताओ बच्चों, स्लोप आपका कांस्टेंट है या नहीं है? स्लोप आपका कांस्टेंट है, हाँ जी सर, एच हमारा प्लांक्स कांस्टेंट का स्लोप आएगा। और यहाँ पे बच्चों फाई क्या है, आपका वर्क फंक्शन है। तो एक बात बताओ, अगर मैं काइनेटिक एनर्जी, अगर मैं काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाऊं, काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाऊं अलग अलग फोटो मेटल के लिए, अलग अलग मेटल के लिए अगर मैं काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाता हूं तो आप मेरे को एक बात बताइए बच्चों, और समझाइए और सिखाइए, क्या सबका स्लोप कांस्टेंट रहेगा या नहीं रहेगा, इक्वल टू प्लांक्स कांस्टेंट? हाँ या ना? हाँ सर, सबका स्लोप कांस्टेंट रहेगा। तो अलग-अलग मेटल के लिए अगर मैं अलग-अलग ग्राफ बनाना चाहूं तो लेट से ये आपका मेटल ए है, ये मेटल बी है, इनका स्लोप बच्चों कांस्टेंट रखना पड़ेगा और जो स्लोप आएगा वो क्या आएगा आपका टेन थीटा, ये आपका स्लोप होगा इक्वल्स टू एच, ये आपका क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी। बहुत अच्छे से देखिए सी की वैल्यू कितनी है सर, सी की वैल्यू आ रही है यहाँ से माइनस ऑफ फाइव, यानी कि जो आपका इंटरसेप्ट आएगा वो कितना आएगा बच्चा party, minus of five A और माइनस ऑफ फाइव बी। सर दोनों का अलग अलग वर्क फंक्शन क्यों आया? क्योंकि work function metal to metal vary कर जाएगा। Work function is a property of, work function is a property of metal, बताया था या नहीं बताया था? ये देखिए work function is a property of metal as it is आपको लिखवाया हुआ। तो बच्चों ये छोटे छोटे पॉइंट आपको ध्यान रखने के, राइट। और अगर मैं आपको बात करूं कुछ चीजों की कि आ, ये तो आपकी काय की हुई बच्चों, अगर आपके फोटो मेटल एक आगे एक पीछे, बहुत बढ़िया है ना। तो अगर मैं stopping potential versus stopping potential versus frequency का कर्व बनाऊं तो सर कैसा बनेगा? सर आप रोज आएंगे पढ़ाने? नहीं आरुष बेटा मैं रोज नहीं आऊंगा क्योंकि मैं जेईई और नीट पर ऑलरेडी पढ़ा रहा हूं, आपको पता हो ना पता हो, Adda247 का ऑफिशियल जेईई और नीट का चैनल भी है, यानी नीट की प्रिपरेशन और जेईई की प्रिपरेशन वहां पे कराई जाती है। मैं अभी वहां पे जेईई का क्रैश कोर्स ले रहा हूं और आपके नीट का भी चैनल स्टार्ट हो गया, वहां पे भी कंटेंट डलने लगा है। तो अभी मैं आपको बताऊंगा, आप वैसे जाके आराम से सब्सक्राइब कर लेना। लेकिन आपको अगर स्कूल में कोई टॉपिक पढ़ना है तो अपनी मेजोरिटी बनाइए, अपने दोस्तों को बुलाइए और उन दोस्तों से कमेंट करवाइए। अगर इस वीडियो के नीचे मेरे को 10, 15, 20 कमेंट मिलते हैं किसी एक टॉपिक के कि साहब हमको ये पढ़ना है, नेक्स्ट वीक उसकी क्लास लग जाएगी। समझ गए बेटा? मैं, मेरा घर परिवार है, हर संडे तो मैं क्लास नहीं ले सकता हूँ, सैटरडे ले लूंगा, लेकिन उसके लिए आपको अभी से मेजोरिटी बना लीजिए।
जो भी आपको स्कूल के टॉपिक पढ़ने हैं अपने दोस्तों से बोलिए इस कमेंट, इस वीडियो के नीचे कमेंट आके कर दे, वो टॉपिक का नेक्स्ट वीक में आपको टोटल वन शॉट मिल जाएगा मेरी तरफ से, मैं इतना आपको एश्योरेंस दे सकता हूं। लेकिन कब? जब भाई 10 15 20 बच्चे यहां पर बोलेंगे आकर कि हाँ साहब हमको ये पढ़ना है, प्लीज सर पढ़ा दीजिए, मैं पढ़ा दूंगा, मेरा काम तो बेटा पढ़ाना है, आप बस मेरे को यहाँ पे स्ट्रेंथ बता दो, मैं आ जाऊंगा। नहीं बेटा मैं तो जेई और नीट में पढ़ा ही रहूँ ना ऑलरेडी, मेरे को यहाँ पर आने के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट डालने पड़ते हैं। तो वो आप बताइए अपने दोस्तों को क्या करना है, बस आपको इतना सोचना है ना कि यार भाई आदित्य सर पढ़ाने आएंगे, बढ़िया पढ़ा रहे हैं, आपको ऑप्टिक्स पढ़ना है, ऑप्टिक्स का कोई टॉपिक, ऑप्टिक्स तो देखो 2 घंटे में खत्म नहीं कर सकते टू बी वेरी फ्रैंक, आपको ऑप्टिक्स का कोई टॉपिक पढ़ना है वो डाल दीजिए, आपको एटम्स पढ़ना है 2 घंटे में हो जाएगा वो डाल दीजिए, आपको न्यूक्लियाई पढ़ना है वो डाल दीजिए, आपको photoelectric effect में डेविएशन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट पढ़ना है वो डाल दीजिए, आपको वेव ऑप्टिक्स का कोई टॉपिक पढ़ना है वो डाल दीजिए। ये सारी चीजें आपकी हो जाएंगी, लेकिन कमेंट करके बताइएगा तभी आपका काम होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो मैंने आपको क्या कहा, उम, आ, उम, आ, उम, ये क्या क्या बना लिया, काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी। बच्चों स्टॉपिंग पोटेंशियल वर्सेस फ्रीक्वेंसी का भी कर्व अपन बना लेते हैं। काय का curve? Stopping potential versus frequency का भी कर्व बना लेते हैं। तो बच्चों आप मेरे को एक बात बताइए, net work done is equals to change in kinetic energy होवे है या नहीं होवे है? हाँ जी sir, change in kinetic energy होता है। और अभी अभी मैंने आपको बताया था यही इसकी क्या हो जाएगी बच्चे, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। तो नेट वर्क डन आपका कितना आ जाएगा? हम्म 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 नेट वर्क डन आपका E into V S that is stopping potential is equals to E minus of phi लिख दूंगा या नहीं लिख दूंगा? हाँ या ना? हाँ जी सर लिख देंगे। तो एक बात बताओ, यहां से आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना आ रहा है? ई की जगह मैं क्या लिखने जा रहा हूं बच्चों, ई की जगह मैं लिख सकता हूं एच एफ अपॉन, नीचे ई कर दूंगा minus of phi upon E. तो अगर आप बहुत अच्छे से देखेंगे तो मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पे एच अपॉन ई अलग लिख देता हूं into F minus of phi upon E. बच्चा पार्टी बहुत अच्छे से देखिए कैसी इक्वेशन दिख रही है। अगर आप इसको मैथमेटिक्स की नजरिए से देखेंगे, अगर आप इसको मैथमेटिक्स की नजरिए से देखेंगे तो y is equals to m x plus c की इक्वेशन दिख रही है या नहीं दिख रही है? Y axis पे स्टॉपिंग पोटेंशियल, x axis पे frequency, stopping potential versus frequency का कर्व बन गया। सो बच्चा पार्टी स्लोप कितना आ जाएगा? स्लोप आ जाएगा आपका h अपॉन ई। क्या ये कांस्टेंट है या नहीं है?
भाई H constant, Planck's constant constant हो गया आपका, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कांस्टेंट हो गया। तो बच्चों ये देखिए इसका स्लोप भी क्या हो जाए, स्लोप बोल रहा हूँ, इंटरसेप्ट भी क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। यानी कि अगर मैं अलग अलग मेटल के लिए अलग अलग, आरुष मैंने क्या कहा मैं आपको बता रहा हूं अभी, just give me a second, ये कंप्लीट करूं। अगर मैं अलग अलग मेटल के लिए अलग अलग ग्राफ बनाऊं तो क्या उनका स्लोप हमेशा कांस्टेंट रहेगा और ग्राफ जो बनेगा वो straight line graph with positive slope. देखो इसमें भी पॉजिटिव स्लोप लेस देन 90 आया था, इसमें भी पॉजिटिव स्लोप लेस देन 90 आएगा या नहीं आएगा? हाँ या ना आएगा। तो लो भाई कितनी बड़ी बात है, ये हो जाएगा आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल, ये हो जाएगा आपका फ्रीक्वेंसी। बच्चों सेम ही ग्राफ आएगा, देखिए स्लोप कांस्टेंट रहेंगे, ये मेटल ए के लिए, ये मेटल बी के लिए, इसका स्लोप कितना हो जाएगा, ये थीटा, ये थीटा। स्लोप क्या होता है आपका बच्चों, टेन थीटा। क्या लिख दूंगा, कितना हो जाएगा, एच अपॉन ई कांस्टेंट होगा या नहीं होगा, हाँ या ना। अच्छे से अगर आप देखेंगे बच्चों तो जो इनका इंटरसेप्ट होगा ये हो जाएगा minus of phi A upon E और ये हो जाएगा आपका minus of phi B upon E, right. आराम से देखो वर्क फंक्शन तो चेंज होगा ना, नेगेटिव में आएगा इसलिए आप नेगेटिव इसको लेकर जाएंगे नीचे की तरफ। कोई दिक्कत बच्चा पार्टी, कोई भी दिक्कत यहां पर नहीं होनी चाहिए। अब आप देखो कितना इजीली आपको photoelectric effect आपकी थाली में परोस के दे दिया। आरुष आपके लिए मैं ये बोलूंगा, अगर स्कूल की प्रिपरेशन करनी है आपको डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस पढ़ना है, जब लेक्चर खत्म हो जाए आप और आपकी जो गैंग है, गैंग समझते हो, गिरमिट है ना, तो भैया उनसे बोलिएगा कि आकर यहां पर देखें। मैं सिर्फ आप लोगों की रिक्वेस्ट पे यहां पर वीक में एक लेक्चर लेने आ जाया करूंगा, लेकिन उसका टॉपिक भी आप ही डिसाइड करेंगे कि क्या होगा। वो टॉपिक मेरे को कैसे पता लगेगा, जब आप कमेंट करके बताएंगे भाई साहब, जब आप कमेंट करके बताएंगे तब मेरे को वो टॉपिक आपका पता लग पाएगा। तो आपको कमेंट करके तो बच्चों बताना ही पड़ेगा, नहीं फिर कैसे चलेगा काम, आप बताइए। तो इन छोटी-छोटी बातों का आपने बस ध्यान रखना है, राइट बच्चा पार्टी। कमेंट करके बता दो यार, जो भी पढ़ना है ना हो जाएगा। ऊपर वाले मैसेज भी देख लीजिए प्लीज। सर मैं आरबीएसई से हूं तो हमारे तो सारे चैप्टर आ रहे हैं। तो सुमित मैंने क्या कहा, मैंने कहा आप तो जेई वाले चैनल पर भी आते ही हो सुमित, है ना, तो जो भी मेरा लेटेस्ट वीडियो है उस पर आप और आपकी गैंग मिलकर कम से कम मेरे को 20-30 कमेंट मिल जाएंगे मेरे रिसेंट वीडियो के ऊपर, तो मैं वो टॉपिक के लिए अलग से वन शॉट बना दूंगा, आपको उसका लोड नहीं लेना है, ठीक है। ऑल राइट, बस इतनी सी बात है बच्चों यार। आप तो बस इतना बताइए, photoelectric effect का जो फील मैंने आज आपको दिया है, क्या ये फील आपको पहले मिला था, हाँ या ना? बस मेरे को इतना जानना है कि मेरा यहां आना सफल हुआ या नहीं हुआ। इसी के साथ कुछ क्वेश्चन भी करेंगे, तो आरुष जल्दी से बता दीजिए मेरा यहां आना सफल हुआ या नहीं हुआ। पहला क्वेश्चन आप लोगों की कंप्यूटर स्क्रीन पर आता है, अब करिए, करो करो करो, उड़ा उड़ा दो, धुआं धुआं कर दो। The photo electron emitted from a surface of a sodium metal are such that all have same frequency, have same kinetic energy, have same de Broglie wavelength, have their speed varying from 0 to certain maximum. बताइए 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 क्या होना चाहिए? हम्म, बताइए क्या होना चाहिए, आप ही बताओ यार, अब क्या ही है इस क्वेश्चन में। सही बताऊं तो जेई में आया हुआ क्वेश्चन है, जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, जेईई में। अरे सर जेईई के क्वेश्चन करा रहे, करो यार, ऐसे ही उड़ा दूंगे, अभी धुआं धुआं कर दूंगे। हम्म, good, fourth is the right answer, very good. क्या बोला? अगर fourth is the right answer, एकदम सही सुमित, बहुत अच्छे। Photo electron emitted from a surface of sodium metal such that, एक बात बताओ, अगर कोई फोटो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो उसकी स्पीड कितनी होगी, क्या आप बता सकते हो? आप क्या कहें, आइंस्टीन नहीं बता पाए थे, उन्हें तो ये बताया था जीरो से लेके मैक्सिमम हो सकती है और मैक्सिमम कितनी होगी वो बता दिया था उन्होंने, बीच का तो कुछ खेल खेले ही नहीं था। तो यही है ना, have their speed varying from zero to certain maximum. Certain maximum भी क्यों, ये लो, अरे यार ऐसे ही थोड़ी ना पढ़ा दिया, ये लीजिए, उसकी स्पीड जीरो से लेके मैक्सिमम तक, काइनेटिक एनर्जी या स्पीड एक ही बात है, जीरो से लेके मैक्सिमम तक कितनी भी वेरी कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की कंप्यूटर स्क्रीन पर आता है। अब क्या बोल रहे हैं, stopping potential for photo electron, बताइए क्या आएगा? Stopping potential for photo electron क्या आएगा? हम्म, बताइए।
हम्म हम्म क्या आएगा? स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है? Does not depend upon the frequency of incident light. ओ भाई इतना बड़ा झूठ। स्टॉपिंग पोटेंशियल तो डायरेक्टली डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी के ऊपर। स्टॉपिंग पोटेंशियल तो डायरेक्टली डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे एनर्जी बढ़ेगी, स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ जाएगा, फ्रीक्वेंसी गिराओगे एनर्जी गिरेगी, स्टॉपिंग पोटेंशियल गिर जाएगा। तो भाई साहब इसके ऊपर तो करता है, डज नॉट डिपेंड बोला इनने, does not depend upon the nature of the cathode material. बेटा बिल्कुल कैथोड मटेरियल के नेचर के ऊपर कैसे डिपेंड कर सकता है बताओ, कोई बात ही नहीं हो रही है, है ना। डज नॉट डिपेंड अपॉन, है ना, depends upon both frequency of the light and nature of cathode material और depends upon intensity of incident light. देखो इंटेंसिटी के ऊपर भी डिपेंड नहीं करता, इंटेंसिटी आप कितनी भी बढ़ाते जाइए स्टॉपिंग पोटेंशियल तो सेम रहता है या नहीं रहता है। इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो आपका फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल तो सेम रहेगा या नहीं रहेगा। देखो देखो इंटेंसिटी बढ़ाते गए थे, इंटेंसिटी बढ़ाते गए थे, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ता गया, लेकिन क्या आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज हुआ? नहीं हुआ। तो ले दे के कौन सा ऑप्शन बच रहा है बच्चा पार्टी, कौन सा बच रहा है? डिपेंड तो करेगा, राइट। तो फ्रीक्वेंसी के ऊपर और nature of cathode material, obviously बच्चों cathode material, work function, cathode work function is a property of metal. अगर work function property of metal है तो आप मेरे को एक बात बताइए कि बच्चों मटेरियल के ऊपर वर्क फंक्शन डिपेंड करेगा, वर्क फंक्शन वेरी हो गया तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी वेरी होगा या नहीं होगा? सर कैसे, सर कैसे, सर कैसे, अरे ऐसे, अरे ऐसे, अरे ऐसे। वर्क फंक्शन वेरी हो गया तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी वेरी हो जाएगा, और वर्क फंक्शन सिर्फ और सिर्फ मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है, तो मटेरियल वेरी हो गया तो वर्क फंक्शन वेरी हो जाएगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल वेरी हो जाएगा। आंखों के सामने सत्य वचन एकदम। एक क्वेश्चन आप लोगों को बच्चों यहाँ पर मैं होमवर्क के लिए दे रहा हूं, आप कमेंट करके बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। आपको अगर मेरी टीचिंग अच्छी लगी है तो दो चीज है, इसकी पीडीएफ आपको Adda247 के स्कूल चैनल के ऊपर मिल जाएगी, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर आपको मेरी टीचिंग अच्छी लगी है तो बच्चों मैं जेईई और नीट के चैनल के ऊपर पढ़ाता हूं, मैं आपको बता देता हूं आपको कैसा मिलेगा। नीट का चैनल अभी नया बना हुआ है तो वो आपको सर्च में नहीं मिलेगा, लेकिन आप जाके जेईई और नीट का चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं बच्चों। क्रैश कोर्स वहां पर अभी आपका चल रहा है, राइट। तो हम्म, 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 हम्म।
ए, क्या हुआ, कैसे हुआ? अरे यार ये तो किसी वीडियो खुला हुआ है। ओके ओके ओके, यहाँ से जाके आपको बताता हूँ बच्चों आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। ये आ गया। अरे यार इसका ये नहीं चल रहा है, लीजिए आज आपकी, अरे चल रहा है, वाओ। बच्चों आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, J E E J E E Adda 24/7 डालिएगा, सबसे ऊपर ही आपको आ जाएगा बच्चों जे ई ई अड्डा 24, राइट। हाँ, CBSE के लिए स्कूल वाला चैनल है। अगर आप जेई और नीट के प्रिपरेशन कर रहे हो तो जेई का बच्चों चैनल सब्सक्राइब कर लेना और ये बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन दबाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर बच्चों सारी क्लासेस चलती हैं। अगर आप जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो तो देखो कल ही सेंटर ऑफ मास की क्लास चलाई थी, बहुत बढ़िया क्लास, बहुत डायरेक्ट जेई के डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करना सिखा दिए। डायरेक्ट समझते हैं, डायरेक्ट मतलब कि आपको फॉर्मूला भी नहीं लगाना, फील से क्वेश्चन सॉल्व करवा दीजिए। करवा दिए तो अगर आप कल की क्लास जाके देखेंगे तो आपको खुद समझ भी आ जाएगा, पहली चीज। और बच्चों जो नीट वाले बच्चे हैं वो जेईई अड्डा 24/7 पे ही आइएगा, चैनल्स पे जाइएगा। यहाँ पर बच्चों आपको चैनल में सबसे ऊपर जो दिखेगा वो नीट अड्डा 24/7 दिखेगा, इसको क्लिक करिएगा और ऐसे सब्सक्राइब करिएगा और ये बेल आइकन ऑल के लिए कर दीजिएगा, बस। तो बच्चों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो काफी सारे शॉर्ट्स वगैरह आप लोगों के लिए टाइम टाइम पर हम लोग लाते रहते हैं। अभी कंटेंट डालना बच्चों इस पे स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि मैंने ये शॉर्ट्स चलाया। जाओ तो बच्चों लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट करके बताना मत भूलिएगा आपको शॉर्ट्स कैसा लगा। तो देखिएगा बढ़िया डिजिटली आपको समझाया गया है यहाँ पे कि भाई स्पीड क्या होती है, तो एक एक चीज आपको बहुत अच्छे से बताई जाएगी। तो ध्यान रखिएगा, लाइक करना और कमेंट करना मत भूलिएगा अगर आप जा रहे हैं तो। CBSE के लिए स्कूल का चैनल है, नीट वाले बच्चों के लिए नीट अड्डा 24/7 है और जेई वाले बच्चों के लिए जेईई अड्डा 24/7 है। नीट के ऊपर नेक्स्ट वीक से क्रैश कोर्स आपका स्टार्ट होगा, तो जाकर जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए जो नीट वाले बच्चे यहाँ पर अभी प्रिपेयर कर रहे हैं। बच्चों फिजिक्स मैं पढ़ाता हूँ, केमिस्ट्री आयुषी मैम पढ़ाती हैं, बायोलॉजी आपकी वहाँ पर अमित सर पढ़ाएंगे और बच्चों मैथ्स आपके मनीष सर पढ़ाएंगे जेईई वाले बच्चों को। Manish sir is the most senior faculty of our team, तो जाइए उनका लेक्चर देखिए, मजा आएगा। सारे के सारे फैकल्टी पूरा फील दे के पढ़ाने की कोशिश करते हैं।
तो बच्चों मैं आदित्य जैन आज आप लोगों से यहाँ पर अलविदा लेता हूं। आपको जो भी टॉपिक पढ़ना है आप सिर्फ और सिर्फ कमेंट करके बता दीजिएगा इस वीडियो के नीचे, नेक्स्ट वीक उस टॉपिक की क्लास लग जाएगी। लेकिन ध्यान रखिएगा 20 कमेंट से ज्यादा होंगे तो ही क्लास लगेगी, नहीं तो बच्चों मेरे को भी मेहनत करने में उतना मजा नहीं आता है, वो भी स्पेशली वीकेंड्स को, संडे को, राइट। तो मिलते रहेंगे बच्चों अपन। टीचिंग कैसी लगी बताना मत भूलिएगा। Thank you so very much बच्चों, ध्यान रखिए अपना अपने घर वालों का। जय हिंद, जय Bharat, take care. Thank you Aarush, thank you Sumit, thank you.